हो चुकी है, रणभेरी की शुरुआत हो चुकी है, चुनावी शंखनाद भी बजाया जा चुका है। ऐसे में तमाम पार्टियों की क्या कुछ रणनीति आगे रहने वाली है उस पर बातचीत करने के लिए हम तमाम विधानसभा घूम रहे हैं। आज साहिबाबाद विधानसभा के नंदग्राम क्षेत्र में हम मौजूद हैं। बताइए विधानसभा में क्या कुछ काम किया? अटकिए मत, अटकेंगे तो फिर लटक कर रह जाएंगे।
आ रहे हैं हम।
को तो खुद ही मैदान में उतार रहे हैं, चालीस फीसदी टिकट दे रहे हैं, जो दूसरी तरफ से हत्या हुई उसको जायज ठहरा रही है। तो आप Uttarakhand में भी चुनाव है, वहां क्यों नहीं ये बात करते आप?
सत्ता की चाबी ओम प्रकाश राजभर जी के पास है, भागीदारी संकल्प मोर्चा के पास।
तो चाबियां आपके पास है, ये ताले हैं क्या सारे के सारे? आपको चूस के खा जाएंगी ये पार्टियां।
सत्तर सालों से देश को केवल गुमराह किया जा रहा है।
आपने तो खूब कोशिशें की कि उसको बचाया जा सके, पांच दिन में सबूत मिट जाते हैं। नहीं, इन्होंने कहा कि वो देश बेच रहे थे, जब वो देश बेच रहे थे आप सेल्समैन थे। निंदा का क्या करें, गद्दा बना के सो जाए क्या जनता? आप ये बताइए निंदा का क्या करेगी? आप पे जनता विश्वास करे तो कैसे करे भाई? तो आप जैसे लोग, क्योंकि वो ब्राह्मण है, विकास दुबे को जायज ठहरा रहे हैं आप। नमस्कार, तो फिर एक बार आप सभी का स्वागत है माहौल गर्म है में। आज माहौल गर्म है कार्यक्रम में हम आ चुके हैं साहिबाबाद विधानसभा के नंदग्राम इलाके में। लगातार आप देख रहे हैं कि राजनीति में जैसे जैसे ये चुनाव जैसे जैसे पास आते जा रहे हैं वैसे वैसे डेवलपमेंट्स होते जा रहे हैं। हर पार्टी अपने अपने हिसाब से अपने अपने दांव चलती जा रही है। तैयारियां पूरी हो चुकी हैं, रणभेरी की शुरुआत हो चुकी है, चुनावी शंखनाद भी बजाया जा चुका है। ऐसे में तमाम पार्टियों की क्या कुछ रणनीति आगे रहने वाली है उस पर बातचीत करने के लिए हम तमाम विधानसभा घूम रहे हैं। आज साहिबाबाद विधानसभा के नंदग्राम क्षेत्र में हम मौजूद हैं। यहाँ पर हमारे साथ नेतागण भी मौजूद है और साथ ही साथ सम्मानित यहाँ की जनता भी मौजूद है। कार्यक्रम शुरू करने से पहले जनता एक बार तालियां बजा देगी अपने सभी के लिए। तो कार्यक्रम की आप शुरुआत करेंगे। आपका सबसे पहले तो आपका तारुफ कराएंगे कि हमारे साथ आज कौन कौन मौजूद है। संजय त्यागी साहब हैं, आप बीजेपी से हैं, बहुत बहुत शुक्रिया साहब हमारे साथ जुड़ने के लिए। माया देवी जी हैं, आप कांग्रेस से हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत हमारे साथ जुड़ने के लिए। और फिर पांडे साहब हैं, आप सुभाषपा से हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। सबसे पहले सत्ता की चाबी जिनके पास है उन्हीं से सवाल किया जाएगा, उन्हीं के सवाल की चाबी लगाई जाएगी। तो आपसे सवाल ये है कि आपको क्यों लगता है कि विधानसभा में आपने ऐसा कुछ काम किया है कि आपको एक बार फिर जनता जो है वो मौका देने जा रही है? पांच पॉइंट में बताइएगा जल्दी जल्दी।
देखिए, नंबर वन, हमारे जो देश के यशस्वी लोकप्रिय प्रधानमंत्री जी हैं, मोदी जी ने जो देश हित में काम किए हैं, नंबर वन।
नहीं, विधानसभा की बात कर रहा हूं, आप मोदी जी, योगी जी, विधानसभा के बारे में बताइएगा।
विधानसभा में देखिए, uttar pradesh में हमारे यशस्वी लोकप्रिय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने जिस प्रकार साढ़े चार वर्षों में दंगा रहित सुशासन, आप देखते थे पहले कि किसान देहात में किसी की मोटर चोरी होती थी, राहजनी होती थी, सड़कों पर लोग देर रात्रि नहीं निकल पाते थे। आज आप जाइए देहात क्षेत्र में जाइए, बारह बजे किसी किसान की न मोटर चुर रही है न किसी,
किसान तो सड़कों पर है, मोटर क्या चुरेगी उसकी?
वो असली किसान नहीं है, आप भी जानते हैं और विपक्षी भी सब जानते हैं। इनकी पोल खुल चुकी है, ये केवल नक्सली
कौन सी जांच कराई आपने, क्या आपको पता लगा?
नहीं, सारा सच देश के सामने है, प्रदेश के सामने।
नहीं, कहां पर जांच हुई है? बीजेपी कार्यकर्ताओं ने जांच की या कार्यालयों में जांच हुई? कहां पर जांच हुई कि नकली किसान है, असली किसान है, सर्टिफिकेट बांटे गए, क्या कुछ?
सर्टिफिकेट किसी ने नहीं बांटे, आप ही के पत्रकार बंधुओं ने सारी रिपोर्ट्स दिखाई हैं, किसी पार्टी ने कोई इसमें सर्वे नहीं।
चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मोटर चोरी नहीं होते, किसान तो खुद सड़कों पर। आगे बढ़ते हैं। हाँ
किसान कहाँ सड़कों पर है, ये असली किसान नहीं है।
ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। बताइए विधानसभा में क्या कुछ काम किया? अटकिए मत, अटकेंगे तो फिर लटक कर रह जाएंगे।
नहीं, अटक कहाँ रहे हैं हम?
हाँ बताइए, आगे बताइए।
अटक तो हम कहीं नहीं रहे। हमने जो सुशासन साढ़े चार वर्षों में दिया है प्रदेश की जनता को, जो भयमुक्त वातावरण दिया है, भ्रष्टाचार रहित वातावरण दिया है, हम उसके दम पर, माननीय योगी जी के दम पर, उनके फेस के दम पर, और जो भयमुक्त समाज का नारा भारतीय जनता पार्टी ने दिया था उसके दम पर चुनाव में जाने जा रहे हैं। और तीन सौ प्लस,
ठीक है, आप कह रहे हैं कि बेटियों को जो सुरक्षा दिया आपने, तो बेटियों को तो खुद ही मैदान में उतार रहे हैं, आप चालीस फीसदी टिकट दे रहे हैं।
देखिए इनकी कथनी और करनी में बहुत अंतर रहा है। अभी हम देख लेते हैं, इंतजार करेंगे, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। अगर ये कह रहे हैं चालीस प्रतिशत, नहीं, इंतजार हम कुछ नहीं कर रहे, हम बिल्कुल पूर्णतः आश्वस्त हैं।
ज्यादा दिन इंतजार मत कीजिएगा, समस्या हो जाएगी। हाँ,
भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता जन जन में, गली गली में, हर विधानसभा में एक्टिव है, लगा हुआ, और पूर्णतः हमें अपने देश की, प्रदेश की जागरूक जनता पे पूर्णतः भरोसा है।
जनता से भी हम सवाल करेंगे, उससे पहले नेताओं से एक एक हमारा कमेंट रहेगा, इसके बाद हम जनता पर आएंगे। ठीक है, आपके पास आते हैं। ये बताइएगा कि आप चालीस फीसदी जो है महिलाओं को अब टिकट देने जा रहे हैं, लेकिन आपको नहीं लगता कि जनता जो है वो जगह लगातार ये सवाल कर रही है, विपक्षी आरोप लगा रहे हैं कि आपके पास खोने के लिए दरअसल कुछ नहीं बचा है, तो आखिरी में ये दांव चल रहे हैं। आप
ये ऐसा नहीं है खोने के लिए कुछ नहीं बच
आप Uttarakhand में क्यों नहीं करते यही, पंजाब में क्यों नहीं करते यही?
Uttarakhand में आएगा तो वहाँ भी करेंगे वहाँ भी करेंगे, लेकिन यहाँ अभी तो uttar pradesh का चुनाव है तो वहाँ पे चालीस परसेंट करा है।
हाँ
और रही बात अभी विकास की बात बता रही हूँ, अभी आप नंदग्राम की हालत देख लेना, गड्ढे हुए पड़े हैं, सड़क सड़क नहीं है, सड़क में गड्ढे हैं, इतने गड्ढे हैं कि बहुत ज़्यादा। विकास के नाम पर वोट मांगने आ जाते हैं, लेकिन फिर पाँच साल तक विधायक नहीं देखते, सांसद नहीं देखते, आकर नहीं देखते कि क्या हालत है क्या नहीं है। और रही बात ये कि जो आज जो हमारे चालीस परसेंट महिला को करा, क्योंकि महिला आज अभी तक कहीं भी सुरक्षित नहीं है। जब से बीजेपी की सरकार बनी है तब से अभी हमारे भाई कह रहे थे किसान फर्जी हैं, क्या क्या प्रूफ है इनके पास फर्जी हैं?
हम बता देंगे आप,
कैसे प्रूफ, कैसे ये कह रहे हैं फर्जी हैं?
हम बता
किसान सारा रोडों पे पड़ा, इन्होंने गांव की बात क्यों करी कि गांवों में मोटरसाइकिल उठती हैं, शहरों की बात क्यों नहीं करी? शहरों में इतना अत्याचार हो रहा है, आए दिन लूट खटोच, किसी की चैन लूटी जा रही है, किसी घर में डकैती डल रही है, किसी आप ही रोज पेपर उठा के देख लो, किसी ने आत्महत्या कर ली, किसी ने कुछ कर लिया, कोई मार मार दिया। किसान अभी पांच मारे बीजेपी के मंत्री के लड़के ने, शर्म नहीं आई? इतना इतना अत्याचार
वो पांच ही दिखे आपको, उधर से तरफ जो मरे उन्हें नहीं दिखे आपको?
मर रहे हैं। लेकिन ये
उसमें जो गाड़ी उसमें
वो नहीं दिखे आपको?
कौन से
जो गाड़ी चला रहा था
जो गाड़ी चला रहा था, जो उसकी मौत हुई ड्राइवर की, वो नहीं दिखा आपको? चार जो बीजेपी के कार्यकर्ता की मौत हुई वो नहीं आपको दिखा?
लेकिन गलती गलती किसकी थी?
तो आप भी है ना, आप भी है ना,
गलती किसकी थी? बीजेपी की गलती, बीजेपी के मंत्री के बेटे की गलती थी ना, तभी तो।
तो आप हत्या को, जो दूसरी तरफ से हत्या हुई उसको जायज ठहरा रही हैं आप।
किसको जायज में किसी को नहीं ठहरा रही, लेकिन अभी जो किसानों की बात कही,
तो आप पर भी तो एक चश्मा लगा है, आप भी चार ही लोग देख रही हैं।
ऐसा कुछ नहीं है, चार लोग देख रहे हैं, चश्मा नहीं लगा हुआ, चश्मा हटा हुआ। और वहां पे अगर हमारी नेता वहां गई तो वहां पे उन्हें रोका गया, उन्हें अंदर भी नहीं जाने दिया। उन्होंने ऐसा क्या कहा? क्या वो वहां पे धरना रख रही थी? क्या वो वहां पे कुछ कर रही थी? सिर्फ मात्र दो जने गए थे वहां पे, उन्हें भी एक सौ चवालीस लगा लागू है।
ये बताइए, अब चालीस फीसदी जो आपने कहा है कि महिलाओं को आप टिकट देंगी, इससे क्या फायदा आप देखती हैं, क्या होगा इससे फायदा?
ये तो समय बताएगा,
ठीक है, तो आप Uttarakhand में भी चुनाव है, वहां क्यों नहीं ये बात करते आप?
वहां पे भी होगा। ये तो बड़े नेता,
क्योंकि आपके पास यहाँ खोने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए आप इस तरीके की बात कर रही हैं आखिरी समय पे।
ऐसा कुछ नहीं है कि खोने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन वहां पे जो हमारे बड़े नेता निर्णय लेंगे वही निर्णय वो होगा। उसमें हम
ठीक है, आपको लगता है कि प्रियंका गांधी जो है वो काम बखूबी कर पा रही हैं, जान फूकने का काम कार्यकर्ताओं के अंदर काम कर पा रही हैं, जो पिछली दफा जब राहुल गांधी आए थे वो नहीं कर पाए थे?
नहीं, उन्होंने भी अपना काम किया, लेकिन प्रियंका गांधी भी हमारी नेता, वो भी अच्छा काम कर रही है।
आप समझ रही हैं कि दोनों एक ही जैसा काम कर रहे हैं, जैसा राहुल गांधी ने काम किया था वैसे ही प्रियंका गांधी कर रही हैं।
दोनों एक जैसे कैसे हो जाएंगे?
मतलब आप प्रियंका गांधी को अच्छा मानती हैं, ज्यादा आंकती हैं?
भी अच्छे हैं, प्रियंका गांधी भी अपनी जगह अच्छी हैं, राहुल जी भी अपनी अपनी जगह, राहुल गांधी भी अच्छे हैं।
नहीं, राहुल गांधी और प्रियंका राहुल गांधी ने जिस तरीके से काम किया था और प्रियंका गांधी काम करे, आप बराबर मानती हैं?
भाई बराबर तो आप भी नहीं मान सकते अपने घर में दो परिवार है।
नहीं, मैं बता मैं बता रहा हूं, मैं ये पूछना चाह रहा हूं, जैसा राहुल गांधी ने काम किया वैसा ही प्रियंका गांधी काम कर रही हैं।
नहीं, मेरे दो बच्चे हैं, मेरे दो बच्चे हैं, मेरे दो बच्चे हैं, क्या मैं दोनों बच्चों को बराबर मान लूंगी?
ठीक है, कम किसे मानती है, कम किसे मानती है?
क्यों मेरे बच्चों कम, कम का मतलब नहीं है, ये है तोला नहीं जा रहा, कम
नहीं, मैं मैं दरअसल कांग्रेस की रणनीति समझना चाहता हूं कि इनकी जो पार्टी के कार्यालय भी मिलना आजकल, दिखना आजकल मुश्किल हो चुके हैं, तो ऐसे में राहुल गांधी जब पिछली दफा आए थे तो इन्होंने पार्टी के लिए काम किया था, वैसा ही काम प्रियंका गांधी कर रही हैं, उससे बढ़ चढ़ कर कुछ कर रही हैं? आप कार्यकर्ता के तौर पर बताइएगा।
बढ़ चढ़ के कर रही हैं उनसे।
ठीक है, राहुल गांधी को आप कम मानती हैं इस मामले में। चलिए ठीक है, सुभाष पर, पर आएंगे। इनका ठीक है, इनके सबसे बड़ी पार्टी है ये, बीजेपी का ठीक है भाई, बीजेपी तो सत्ता की भी पूरी चाशनी में डूबी हुई पार्टी है, समाजवादी पार्टी का भी ठीक है, वो फाइट में है। आप कहाँ इन सब के बीच में फंसे हुए हैं?
सत्ता की चाबी ओम प्रकाश राजभर जी के पास है, भागीदारी संकल्प मोर्चा के पास है।
अच्छा, ये भी बड़ी बढ़िया चीज है, आजकल सत्ता की चाबी जो है ये लोग लेकर घूमते हैं, ओम प्रकाश राजभर साहब लेकर घूमते हैं, संजय निषाद साहब लेकर घूमते हैं, अब असदुद्दीन भी आ गए, वो कह रहे हैं मेरे पास रखी है। तो चाबियां आपके पास है, ये ताले हैं क्या सारे के सारे?
पहले तो मैं आपको बता दूं, ओवैसी साहब भागीदारी संकल्प मोर्चा में शामिल हैं, तो सत्ता की चाबी ओम प्रकाश राजभर जी के ही पास है।
अच्छा, ओम प्रकाश राजभर जी के पास है, ठीक है। तो आपके पास जो चाबी है उसको वक्त आने पर किसको लगाएंगे? बीजेपी को तो नहीं लगा देंगे?
सत्ताईस अक्टूबर को मऊ में हलधरपुर में हमारी महापंचायत है, वहाँ हमने बुलाया, वहाँ आपको गठबंधन का ऐलान हो जाएगा। दो हेलीकॉप्टर उतर रहे हैं।
दो हेलीकॉप्टर उतर रहे हैं,
एक बड़ी पार्टी का हेलीकॉप्टर उतर रहा है, उससे गठबंधन होगा सत्ताईस अक्टूबर को, इसी सत्ताईस अक्टूबर को।
एक भी, ठीक है, बता दीजिए कौन सा हेलीकॉप्टर उतार रहे हैं आप।
सत्ताईस अक्टूबर को हेलीकॉप्टर उतरेगा, उनका झंडा मिल जाएगा आपको पार्टी वहीं पे।
बस बात खत्म आपकी, इतना ही है आपके पास विचार सोच।
इतना भारतीय जनता पार्टी से
आपको चूस के खा जाएंगी ये पार्टियां, आपको नहीं लगता आपका उपयोग करके आपको आखिरी समय पर अलग कर देंगी?
अलग कैसे कर देंगे? हमने तो खुद इनके मंत्रालय को लात मार के माननीय मंत्री जी हमारे हटे हैं, ओम प्रकाश राजभर जी। भारतीय जनता पार्टी से हमारा गठबंधन था 2019 चुनाव के बाद इनकी
वही तो मैं कह रहा हूं, आप जो टुनक टुनक कर रहे हैं, कभी इधर हैं कभी उधर हैं कभी उधर हैं, अब कह रहे हैं हवाई जहाज उतरेंगे।
इधर भी नहीं है जो फ्री बिजली देगा uttar pradesh को, जो आपकी ये फ्री शिक्षा के सवाल पे बात करेगा, उसके
आम आदमी पार्टी के साथ हैं।
uttar pradesh की जनता से जो फ्री बिजली का वादा करेगा,
फ्री बिजली कैसे दी जाती है ये बताइएगा।
300 यूनिट तक बिजली का बिल फ्री चाहिए, ओम प्रकाश राजभर जी ने बोला है। फ्री शिक्षा एवं अनिवार्य शिक्षा देना uttar pradesh की जनता को, ताकि नेता का
एक सेकंड, अब ये फ्री का जो मतलब है, फ्री का फंडा समझते हैं जनता के तौर पर। आप ये समझाइए, आपको कोई नेता कह रहा है कि फ्री देगा, आप फ्री लेंगे? क्या फ्री देगा वो आपको?
देखिए, राजनीति के राजनीति के अंदर कोई भी पार्टी दूध की धुली नहीं होती, सबसे पहले तो ये जानने की कोशिश की जाए।
जेब से देगा?
रही बात जनता को गुमराह करने, जिस दिन जनता ने अपने अधिकारों को समझ लिया, जिस दिन जनता ने अपने अधिकारों को उठा लिया, उस दिन ये नेताओं की अपनी झड़ी लग जाएगी और ये सारी पार्टियां अपने आप में समझने को मजबूर होंगी जनता को हम गुमराह कैसे करें, क्योंकि अभी तक सत्तर सालों से देश को केवल गुमराह किया जा रहा है। नहीं, नेता क्यों करेगा, जनता खुद जागने लगी। आज का युवा पढ़ा लिखा युवा राजनीति के अंदर आना चाहिए, लेकिन अभी तक जो नेता आते थे वो अनपढ़ आते थे, उन्होंने केवल कुर्सी से प्यार था, कुर्सियों के लिए वो लड़े थे। लेकिन अब जब युवाओं का एक रुख आएगा और आप अभी दो हज़ार सत्ताईस के बाद देखेंगे तो राज
किसको युवा मान रहे हैं अभी आप, किसको युवा समझ रहे हैं?
नहीं, युवा तो आप भी युवा हैं, हम भी युवा हैं।
नहीं नहीं, राजनीति में किसे युवा समझ रहे हैं आप?
राजनीति में कोई युवा नहीं होता, राजनीति में युवा युवा करने क्या आएगा, युवा को मौका कहाँ देंगे ये लोग? ये जो पार्टियां बैठी हुई हैं इतने ढीठ पार्टी
महिलाओं को मौका दे तो रही है, वो जगह मिल तो रही है, महिलाओं को मिली है, युवाओं को मिलेगी।
सर, आज आज नहीं, जिन जिनको आज महिलाओं को याद आई, इससे पहले वो महिलाओं के लिए क्या कर रहे थे?
राहुल गांधी भी तो युवा हैं।
महिलाओं को केवल शोषण हुआ है इस चुनाव के अंदर और पार्टियों के अंदर, महिलाओं को कहीं सम्मान नहीं दिया गया। अगर महिलाओं को सम्मान देते तो आज हर पार्टी तैंतीस परसेंट जो आरक्षण की बात चल रही थी महिलाओं के लिए क्यों नहीं लागू हुआ?
मुझे पहले मेरे सवाल का, मेरा सवाल मेरा सवाल ये है, बहन जी जरा, बहन जी जरा सुनिए, मैं आपके मैं आपके बीच में नहीं बोला था, बहन जी जरा सुनिए।
आतंकवादियों को यूं ही मार डालते हैं, लेकिन इन्हें क्यों नहीं उठा रहे जब
क्या इस देश का अन्नदाता किसान हत्या कर सकता है, इतनी नृशंस हत्या? पहले तो इनसे पूछिए क्या ये उस हत्या से सहमत है? दूसरी बात, वो जो वहां की नहीं, हम हम कहाँ सहमत है?
आप सहमत हैं?
हम तो कहाँ पंजाब में जाकर के मुझे बताइए, पंजाब में इनकी सरकार है
क्यों नहीं हटा रहे? सरकार आपकी, सेंटर में आप क्यों नहीं हटाते? हाँ, नहीं नहीं, क्या क्या कह रहे हैं आप? हाँ,
नीचे से ऊपर तक तो आप ही हैं।
नहीं,
जनता पूछ रही है नीचे से लेकर ऊपर तक आप हैं और आरोप लगाएंगे इन पर, इन पर। जी
जिसका बाप गृह मंत्री रहेगा उसके बेटे पर कार्रवाई कैसे हो जाएगी?
कैसे हो जाएगी?
ठीक है, ठीक ठीक है, ठीक है, हाँ
आज
वो जेल जा चुका है।
नहीं नहीं, मैं उस पर आऊंगा, लेकिन ये बताइए। ठीक है, ठीक है, हाँ
प्रियंका जी ने सवाल लिया, जब वो गया कई दिन बाद जेल गया, वो भी जेल वैसे करा, वैसे नहीं पुलिस
ठीक है, वो प्रियंका गांधी जी ने किया, प्रियंका गांधी जी ने मामले को उठाया जोर शोर से, इसलिए आपको मजबूरी में जेल में डालना पड़ा। आपने तो खूब कोशिशें की कि उसको बचाया जा सके।
एक मिनट मेरी मे, मेरी बात मेरी बात
पांच दिन में सबूत मिट जाते हैं, पांच दिन में सबूत मिट जाते हैं। हाँ,
देखिए, बात सुनिए, बात सुनिए, मेरी बात को पूरी होने दीजिए, पहले सुनिए ध्यान से। प्रियंका गांधी ने किया, बड़ी अच्छी बात, इनकी नेता गई लखीमपुर आई, बड़ा संघर्ष किया, बहुत मेहनती नेता है।
जब आपको पता है वो संघर्ष कर रहे हैं, मेहनती नेता है, आपने उठा के उनको बंद क्यों कर दिया?
बात तो पूरी होने दीजिए। तो यही मेहनत, यही आक्रामकता, यही जुझारूपन पंजाब में दिखाई नहीं दे रहा। बहन जी हमारी खुद दलित समुदाय से हैं और मरने वाला दलित था, क्या ये पंजाब की घटना की, उस हत्या की निंदा करेंगी? उसका रातों रात पंजाब की सरकार ने सब क्यों जला दिया, परिवार को अंतिम संस्कार तक नहीं करने दिया।
आपने इसलिए पंजाब में रातों रात आपने उसको भी जलवा दिया, लखवीर को भी जलवा दिया।
हमने बदला नहीं नहीं बदला नहीं लिया। अगर ऐसा हुआ है तो गलत हुआ, उसकी मैं निंदा करती हूँ,
हाँ। निंदा का क्या करे, गद्दा बना के सो जाए क्या जनता? आप ये बताइए, निंदा का क्या करेगी? आप कह रही हैं कि रात में जला दिया तो आपने भी जला दिया, आप दोनों एक ही तो हैं।
निंदा करती हूँ अगर ऐसा हुआ, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपने पंजाब में, लेकिन उसके उसका वो कर रहे हैं वहाँ पे, नहीं उसका क्या कहते हैं, जांच हो रही है, जांच जब तक जब तक उसका निर्णय नहीं
पंजाब में आपने भी जलाया लखवीर। हाँ, क्या कर रहे हैं? कब तक चलेगी जांच? लखवीर तो चला गया, उसे तो आपने जला दिया, अभी जांच ही चल रही है।
लेकिन एक बार बताओ हाथरस में क्या हुआ?
मैं आपसे लखवीर के बारे में पूछूंगा, मैं आपसे लखवीर के बारे में पूछूंगा।
मैं आप मैं आपसे हाथरस की पूछ रही हूँ, हाथरस में क्या हुआ? उस लड़की को रातों रात जला दिया, मार उसके इतना बुरा हाल किया उस लड़की का साथ।
कभी आपने लखवीर को भी, आपने भी, आपने भी राजनीतिक बदला ले लिया।
नहीं हमने नहीं किया, लेकिन हमारी जांच बैठी हुई है, अगर दोषी जो पाएगा उसको सजा मिलेगी।
हाँ। आप पे जनता विश्वास करे तो कैसे करे भाई?
ना खाता ना बही, जो भाजपा का ही हुए सही, इनके लिए यही कहावत हमारे नेताजी ने की है। सबसे बड़ी
कल तक क्या थी कहावत, कल तक क्या कहावत थी?
तभी तो हम सत्ता से अलग हुए हैं, हमने क्यों गठबंधन अपना मंत्री पद छोड़ा, इसीलिए तो छोड़ा। डेढ़ साल हमने इनके साथ देखा कि अब ये हमारा कार्य करेंगे, अब गरीब जनता के लिए इन्होंने कोई काम ही नहीं किया। मंत्री जी ने अपना पद त्याग करा गया, कोई इन्होंने हमें हटाया थोड़ा नहीं है, हमने मंत्री पद छोड़ा है।
तो सीधे बताइए ना, आसान भाषा में बताइए ना कि सम्मान नहीं मिला, टिकट वितरण उस तरीके से नहीं हो पाया, इसलिए हट गया।
टिकट वितरण की हमें कोई नहीं थी, हमें सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लाई हुई थी, ओबीसी बट
ये इतना घुमा फिरा कर देखिए, जलेबी बड़ा बनाते हैं नेता लोग, जलेबी बना बना के जनता को दिखाते हैं कि ये हुआ। दरअसल सीधे और आसान भाषा में नहीं कहते कि वो सम्मान नहीं मिला, जो टिकट मांगी थी वो टिकट नहीं मिली, इसलिए चुपचाप से गुलाटी मारकर इधर आ गए।
सामान क्यों नहीं मिला?
हाँ,
कैबिनेट मंत्री माननीय नेताजी को बनाया, उनके बड़े पुत्र जी को राज्य मंत्री बनाया, बाकी हमारे सात निगम बने, एक और हमें बीज विकास निगम विभाग मिला।
अब तो मिल गया, फिर क्यों हट गए?
जनता के लिए तो हटे, जनता का काम कहाँ कर रहे हैं ये? महंगाई कहाँ से कहाँ इन्होंने पहुंचा दी? जिस मुद्दों पे हमारा भारतीय जनता पार्टी से गठबंधन हुआ उन्होंने उस पर काम कहाँ किया?
आपको अगर संवैधानिक पद कुछ दिए, आपने को कुछ संवैधानिक अगर पद दिए गए तो उनका कुछ आपने इस्तेमाल कर पाया?
बिल्कुल इस्तेमाल किया। अंठानवे परसेंट अपनी विधायक निधि माननीय नेताजी ने, आप मैं कह रहा हूँ आप जांच करवा लीजिएगा, जहूराबाद में अट्ठानवे परसेंट विधायक निधि जनता के लिए उन्होंने खर्च की है। और ये खुद माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने विधानसभा में बोला ये बात कि uttar pradesh में कोई ऐसा नेता तो ओम प्रकाश राजभर है जिसने अंठानवे परसेंट अपनी विधायक निधि
खुलकर समर्थन दे रहे हैं वो आपको, फिर भी आप ऐसी बातें कर रहे हैं। चलिए जन, हाँ जी बताइए, आप बताइएगा।
मैं किसान के बारे में कहना चाहूँगा, जो भी हमारे किसान भाई जैसे बॉर्डर पे बैठे हैं, अभी हमारे अंकल जी ने बताया कि वो नक्सली हैं, आतंकवादी हैं, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि नीचे से लेकर ऊपर तक आपकी सरकार है, तो आप क्यों नहीं उन्हें यहाँ से बाहर, भारत देश से बाहर निकाल देते?
हाँ, हाँ।
दूसरी बात, रही बात बॉर्डर की, अगर वो दिल्ली के बॉर्डर पे है तो वहाँ भी यूपी का भी तो बॉर्डर है, तो यूपी के भी तो उत्तर, uttar pradesh के भी तो हमारे सीएम योगी जी हैं आपके, तो वो क्यों नहीं उन्हें हटा देते?
भाई देखो ऐसा है, उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर आज तक किसान जो रहा है वो हमेशा जो चुनावी जो रणनीति रहती है उसी का हिस्सा रहा है, वो राजनीति का हिस्सा रहा है, तो आज भी उसके नाम पर राजनीति ही हो रही है।
बिल्कुल, दो ही मुद्दों पर राज-, राजनीति हो रही है, एक तो किसान के नाम पर और एक जाति धर्म के नाम पर, यही दो मुद्दे हैं। बाकी आप महंगाई देख लीजिए, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कहते हैं, मगर वही है, बेटी कहाँ पढ़ रही है? बेटियों के साथ अत्याचार हो रहा है, रोज उनके साथ बलात्कार हो रहे हैं, मारा जा रहा है उनको, बताओ कहाँ पे कोई सु-, अ, सुरक्षित है? कोई सुरक्षित नहीं है। महंगाई आप देख लीजिए, ढाई सौ रुपये किलो तेल हो रहा है, पेट्रोल सौ रुपये शतक मार चुका है पेट्रोल आपका, डीजल भी पीछे पीछे जा रहा है, सीएनजी भी रोज दो रुपये तीन रुपये किलो बढ़ रही है। तो आप देखिए ना, कहाँ मुद्दे तो असली है ना कि विकास, विकास के नाम पर ये आई थी, तो विकास कहाँ है, कहाँ बन रही है सड़कें?
सड़कें बना तो रही है, वो कह रहे हैं ना,
ये पेरीफेरल बनना है, सन 2011 का वो प्रस्ताव है कांग्रेस के।
मैं वही कह रहा हूँ कि सड़कें तो बना रही है लेकिन तेल आपसे छीन ले रही है, आप चल ही नहीं पाएंगे उनमें।
जब किसी भी देश में किसान और जवान पे हमलाएं होने लगे और किसान और जवान विरोध करने लगे तो उस देश का सत्यानाश होता है। और ये सरकारें और राजनीति में रहने वाले लोग शायद इस चीज़ को नहीं समझते कि जिस चीज़ से किसानों के प्रति उनकी रवैया है, जो मरने वाले थे वो इंसान थे, ना कि किसान थे और ना ही कोई और थे। वो हिंदुस्तान की एक जनता मरी है, उसके प्रति सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों की जिम्मेदारी बनती थी, उन सभी लोगों के घर जाते और उनको सबको संतावना देते। लेकिन वहाँ पे भी गोटियां खेली गई, विपक्ष अपने लोगों के पास जाता रहा, सत्ता अपने लोगों की बात करती रही, लेकिन उस इंसान की बात नहीं की गई।
यही तो राजनीति है भैया, यही तो राजनीति है। ये बात उन्होंने सही कही, ये प्रश्न उन्होंने पूछा है, इसलिए आपको पूछ देता हूं कि प्रभावित करेगा। लखीमपुर खीरी जो है वो राजनीतिक राजधानी बन गया uttar pradesh के चुनाव को देखते हुए। आप लोग लखीमपुर में जिन किसानों की मौत हुई उनके घर पर क्यों नहीं पहुंचे? ये बहुत लोग पूछ चुके हैं सवाल।
देखिए हम बताते हैं, लखीमपुर एक कांड जो था वो एक साजिश का हिस्सा था। कांग्रेस, कांग्रेस और समाजवादी, नहीं नहीं नहीं, कांग्रेस और समाजवादी पार्टी की एक साजिश का एक,
किसकी? गृह राज्य मंत्री के बेटे की गाड़ी आपके गृह राज्य मंत्री के बेटे की थी, उसमें क्या कांग्रेस वालों की क्या कर दिया था?
मैं
कांग्रेस का ड्राइवर बैठ गया था या सपा का ड्राइवर बैठ गया था?
मेरी, मेरी बात सुनिए, जो इन्होंने कहा ठीक है, वो जांच का विषय है, हमारे देश में संविधान लागू होता है, न्यायपालिका, न्यायपालिका पे हमें पूर्ण भरोसा है और देश के संपूर्ण नागरिकों को न्यायपालिका पे भरोसा है।
जहां फंसते हैं वहीं जांच का विषय हो जाता है। हाँ
कानून ने अपना काम कर दिया, मंत्री पुत्र जेल के अंदर है, न्यायपालिका जो फैसला करेगी वो सबको मान्य होगा।
युवा को मोदी, मोदी जी ने कह दिया पकौड़े तलो चाय बेचो। अब जनता समझी, अब युवा समझे कि हमारे पकौड़े बेचने से करेंगे, ठीक है।
जनता तो दिखाएगी, आप परेशान क्यों हो रहे हो भाई?
और ये तेल, तेल का एक सौ दो
अरे
हाँ जी, क्या कह रहे हैं आप? क्या कह रहे हैं आप?
जनता ही दिखाएगी, लठ लेकर तैयार है जनता। आप मैदान में उतरो तब देखो तमाशा। आप
ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ, ठीक ठीक, हाँ
मैं लाइव, लाइव, मेरी बात सुनिए, मैं आपको लाइव चुनौती देता हूँ, यहाँ बैठे हुए नेताओं को चुनौती देता हूँ, गाजियाबाद विधानसभा में पांच विधानसभा सीटें, अगर एक भी सीट तुम जीत लो तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा। आप भी लिख के दे दो।
क्या हुआ? बड़ा इतना भरोसा कैसे, इतना भरोसा कैसे आता है, इतना भरोसा कैसे आता है?
हमने बताया कि साढ़े चार वर्षों का सुशासन।
अभी आप, आप रुके रुके रुके, आप इतना कॉन्फिडेंस के साथ बोलेंगे या बगल में बैठकर ईवीएम के नाम की चुटकी ले जाएंगे अभी?
अरे यार ईवीएम हमें अप...
आप इतने भरोसे के साथ कह रहे हैं कि पांचों की पांचों विधानसभा सीट आप ले जाएंगे, ये ईवीएम बोल देंगे अभी पड़ोस, ये ईवीएम बोल देंगे अभी पड़ोस से, मेरी बात समझिए आप।
नहीं, पंजाब में और राजस्थान, पंजाब में और राजस्थान में ईवीएम से चुनाव नहीं हुए क्या? पंजाब में और राजस्थान में ईवीएम से चुनाव नहीं हुए क्या?
ठीक है, हाँ जी, हाँ हाँ,
अपनी विकास दिखा दो ना यहाँ, अपनी पांच आपसे बता रहा हूँ, आप कहीं भी अपना विकास दिखा दो ना, ना आपके विधायक दिखाई देता है ना आपके सांसद दिखाई देता है।
नहीं, पांच विधानसभा की अगर बात,
आ यहाँ गड्ढे के करे हो, बहन बेटियां जाती है रात में चलेंगे ना तो भाई सब गड्ढे में गिर जाती है वो।
अरे दो बूंद पड़ती है घरों में पानी हो जाता है दो दो फुट।
दो बूंद पड़ते ही घर में पानी जी, और दमकल लगा के और न तो बुलवाने पड़े अपने आप को पंप सेट लगवा के।
समझ में आ रही है, सुन रहे हैं जनता क्या कह रही है आपसे? हाँ
जवाब दे देता हूँ। देखिए ये जो लोग हैं केवल राजनीतिक बात कर रहे हैं, इन लोगों को यहाँ ये जो क्षेत्र है,
भैया, अब अगर जनता सवाल करेगी आपसे तो वो राजनीतिक बात कर रहे हैं, राजनीतिक लोग हैं, आप सवाल सुनने की क्षमता रखिए, जवाब दीजिए उन्हें।
मेरी मैं दे रहा हूं जवाब। देखिए ऐसा ये जो जनता है इसमें हमारे दल के भी समर्थक लोग हैं, इनके दल के भी समर्थक लोग हैं, मैं व्यक्ति विशेष को नहीं कर रहा। ये जो इन्होंने पानी पानी
तो समर्थक किसी भी दल के हो, जनता जनता है, जनता है। हाँ
मेरी
उसमें कोई नहीं, अगर
हाँ, नहीं,
मेरी
जनता हुआ तो ये
जनता तो जनता होती है ना, समर्थक से क्या होता है? आप सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं। हाँ,
सुनिए तो सही है,
जब तो आप
इनके सवालों का जवाब नहीं देंगे क्या आप?
मैं दूंगा, मैं देना, अगर मुझसे जवाब
हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक, ठीक है, हाँ।
पांच सीट का वो कर रहे हैं, जब इन्हें इतना वो है घमंड है तभी तो ये कह रहे हैं हम पांच सीट निकालेंगे।
लोगे
तो इसका मतलब ये क्या उसमें ईवाई में वो गिनती में गड़बड़ी
आप कह पाएंगी, आप कह पाएंगी इतने कॉन्फिडेंस के साथ कि हम जीत सकते हैं?
कौन?
अगर एक
आप
देखिए एक बात सुनो, जनता है, जनता जनार्दन है। मैं पहले ये नहीं कहती हम जीत पाएंगे, लेकिन
नहीं जीत पाएंगे मतलब आपको घबराहट है, डर है। हाँ
घबराहट नहीं, बड़ा बोल नहीं बोलते, बड़ा निवाला खा लो, बोलना नहीं चाहिए। ये जनता बताएगी 2022 में कौन जीतेगा कौन हारेगा। तुमने बोलने नहीं देते,
देखिए सुनिए, भौगोलिक स्थिति ये है नंदग्राम की, यहाँ सारी जनता बैठी है।
तो चुनाव ही क्यों कर रहे हो?
आप इनसे कहिए, या तो मैं इनके बीच में नहीं बोला,
आप, आप थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर, पार्षद जी, पार्षद जी, पार्षद जी,
पांचों सीट
आप इनको
पार्षद जी,
मेरी बात सुनो,
चुप रखिए, बीच में नहीं बोला, मैं इनके बीच में नहीं बोला।
नेता संयमित अच्छा लगता है, नेता संयमित अच्छा लगता है, नेता संयमित अच्छा लगता है। आप रुकिए, रुकिए, रुकिए,
आप आप
फिर चुनाव ही नहीं होना।
जवाब देने दीजिए, जवाब देने दीजिए, सवाल का जवाब देने दीजिए।
आप आप एक मिनट, आप उनके सवाल का मैं जवाब दूंगा।
हाँ ठीक है, सवाल का जवाब, सवाल का नहीं, उनके सवाल का पहले जवाब होगा। हाँ
मैंने कहा कि भौगोलिक स्थिति का ज्ञान नहीं है। देखिए हम नंदग्राम क्षेत्र जो है, कम से कम यहाँ क्षेत्र की जनता बैठी है, हाथ उठवा करके बूझ लिए, नंदग्राम क्षेत्र इस क्षेत्र से सिहानी घूगना जो ये गांव है आसपास के, ये पचास फुट ऊंचे।
तो नहीं करा नाले क्यों नहीं? पहले सरकार
अरे एक मिनट
आप बोलते रहिए,
तुम्हारी है, पहले
सुनिए, आप सुनिए, अब
आप बोलते रहिए, आप बोलते रहिए, आप, आप बोलने दीजिए।
सरकार तुम्हारी है, इंतजाम पानी
पचास फुट पचास फुट ऊंचाई पे, पचास फुट नीचाई पे ये रहता है। चौदह वर्षों से सपा और बसपा की सरकारें यहाँ थी। 2017 में हम सरकार में आए हैं, हम तीन वर्षों में सब कुछ कर दें, बीस वर्षों से इन्होंने कुछ नहीं किया। अब लगातार काम चल रहा है। मैंने अभी आपको बताया ये नाला पांच, आप नगर निगम नगर आयुक्त को अभी फोन मिलाइए,
ठीक है, ठीक है, समझ गया मैं, समझ गया, समझ गया। इन्होंने इन्होंने कोई बात रखी, इन्होंने कहा, सुनिए जनता सुनिए पहले, इन्होंने कहा कि सड़क में गड्ढे हैं, सड़क ठीक नहीं है, तो आपने कहा कि भौगोलिक का ज्ञान ही नहीं है। इस युवा ने अभी पूछा था कि पेट्रोल का प्राइस बढ़ गया है, आप उसको बताइए कि आपको तेल संसाधन का ज्ञान ही नहीं है, आपने तेल के दाम क्यों बढ़े पूछा, वो आपको जवाब देंगे कि आपको ज्ञान नहीं है। हाँ जी,
महिलाओं के लिए गैस सिलेंडर लाए थे ये लोग, महिलाओं के लिए गैस सिलेंडर बांटे गए, आज उस सिलेंडर का रेट कितना है ये लोग बताने की कोशिश करें पहले तो।
वो जवाब देंगे कि आपको गैस के मामलों का ज्ञान नहीं है।
नहीं नहीं, वो क्या है, वो कुछ भी कह सकते हैं कि सरकार में रहते हुए अगर सरकार कुछ नहीं कहेगी तो क्या कहेगी?
हाँ
सरकार केवल
ठीक है, ठीक है, आप ये बात, ठीक है, ठीक है, आप ये बात मानते हैं कि गैस सिलेंडर बांटे गए?
बिल्कुल बांटे गए, उज्ज्वला योजना के तहत बांटे गए, लेकिन आज के टाइम में उन्हीं घरों में लकड़ियां जल रही हैं धुएं से।
ठीक है, चलिए ठीक है, हाँ
जिस धुएं की बात ये प्रधानमंत्री जी करते थे उसी घर में आज धुएं से लोग मर रहे हैं, दमे की बीमारियां हो रही हैं, उसको नहीं कहेंगे। कोरोना काल की बातें नहीं करेंगे ये लोग, करेंगे किसकी? केवल अपनी अच्छाइयों को, जो इन्होंने केवल पब्लिसिटी की। ये करेंगे राम मंदिर की बातें, ये करेंगे मस्जिदों की बातें, ये करेंगे हिंदू मुसलमान की बातें।
नहीं नहीं, देखिए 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 देखिए, कुछ चीजें ऐसी होती है, नहीं नहीं, मैं आपको यहाँ पर रोकूंगा। आपने कहा राम मंदिर की बातें करेंगे, उनके एजेंडे में था, उनके मैनिफेस्टो में था, उन्होंने करके दिखा दिया। हाँ,
राम किसके थे? केवल बीजेपी के राम है क्या? राम को और लोग नहीं मानते क्या?
कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में नहीं रखा, समाजवादी पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में नहीं रखा, सुभाषपा ने अपने मैनिफेस्टो में नहीं रखा, बीजेपी ने अपने मैनिफेस्टो में रखा था।
नहीं, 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 राम किसके? मुझे ये जानना है कि राम किसके हैं, राम किसके हैं ये बताएं पहले तो। देखिए एक्चुअल ये धर्म की राजनीति तो है, ये धर्म की राजनीति तो है।
ठीक है, हाँ हाँ,
बीजेपी के मैनिफेस्टो में पंद्रह लाख रुपए देना भी तो था, वो क्यों नहीं आया? काला धन लाना भी
मैनिफेस्टो में पंद्रह लाख रुपए नहीं था, ठीक है,
सब्सिडी, सब्सिडी जो है
काला धन वापस लाना भी तो था, वो क्यों नहीं आया?
पंद्रह लाख रुपए मैनिफेस्टो में नहीं था। ज्ञान की
काला धन लाना तो था।
सिलेंडरों का सब्सिडी थी, आज तक सारी बंद कर दी उन्होंने, सारी सब्सिडी भी बंद कर दी, उजाला थे वो भी।
सिलेंडर की सब्सिडी बंद कर दी, ये है एक हजार रुपए का सिलेंडर का दाम हो गया। हाँ,
बता देता हूँ। देखिए सुनने की क्षमता होनी चाहिए। आदरणीय इस देश के लोकप्रिय यशस्वी प्रधानमंत्री सुनिए आगे आप।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, आगे बढ़िए। हाँ
थैला लेके चल, थैला लेके हम तो वो थैला लेके चल देंगे
हाँ योगी जी, अरे भाई दिक्कत क्या है?
कहीं बड़े
हम तो वो। अरे आज वही दो दो लाख के दस दस लाख के सूट पहनते हो थैला
ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ
सुनिए।
थैले वाले।
हाँ, वो सुभाषपा से हमारे नेताजी कुछ कह रहे हैं, कह रहे हैं नहीं देश बेच दिया। जब वो देश बेच रहे थे तब आप भी तो साथ में बगल में बैठकर सेल्समैन बने बैठे थे, आप सेल्समैन थे।
हम साथ में नहीं थे, हम
आप नहीं, इन्होंने कहा कि वो देश बेच रहे थे, जब वो देश बेच रहे थे आप सेल्समैन थे।
डेढ़ साल रहे हम केवल सरकार में। बता दो हजार उन्नीस में ही,
डेढ़ साल में आपने क्या क्या बेचा इनके साथ? डेढ़ साल में आपने क्या क्या बेचा इनके साथ?
जब मैं थे उस समय इन्होंने कुछ नहीं,
उस समय कुछ नहीं बेचा, उसके बाद बेचा, उससे पहले बेचा, आप थे तो कुछ नहीं बेचा।
इसीलिए तो गठबंधन हमने छोड़ा उस समय जब उन्होंने बेचने वाली स्कीम किसने क्या
जब वो बेच रहे थे आप क्या थे? आप सेल्समैन थे, आप सेल्समैन बनकर बैठे थे, आप सेल्समैन बनकर दुकान चला रहे थे।
सत्तर साल में जो जो बनाया है कांग्रेस ने तो बनाया है, जो बनाया कांग्रेस ने बनाया, उन्होंने नरेंद्र मोदी जी ने बनाया है।
अच्छा, वाह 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 वाह। अब जो बताया, अब जो अब जो बनाया है, अब जो बनाया है वो कांग्रेस ने बनाया है।
सत्तर साल में किसने बनवाया? कांग्रेस की सरकार थी, कांग्रेस ने बनवाया, उसी को तो अंबानी अडानी को जो बेच रहे हैं,
जब डेढ़ साल उनकी गोद में बैठे थे तब ये बात नहीं पता थी। जब डेढ़ साल उनकी गोद में बैठे थे तब ये बात नहीं मालूम थी आपको।
हमने इसीलिए तो उनका साथ छोड़ा। और किसने साथ छोड़ा? उन्होंने हमें निकाला थोड़ा है, हमने उनका साथ छोड़ा, इसीलिए तो छोड़ा।
मोबाइल पे देख देख के
इन्हीं मुद्दों पर तो हमने साथ छोड़ा।
जब उनके साथ बैठे थे तब भी यही बातें करते थे।
हमने मंत्री पद लात मारा, इसीलिए तो मारा।
जब उनके साथ बैठे थे तब भी यही बातें करते थे कि सत्तर साल में कांग्रेस ने बनाया। जब आपको पता है, जब आपको, जब अगर किसी को, अगर किसी को सामान्य ज्ञान है कि भैया सत्तर साल में उसकी सोच है कि सत्तर साल में जो किया कांग्रेस नहीं किया, आप कांग्रेसवादी हैं तो आप फिर उनकी गोद में जाकर क्यों बैठ गए?
जब उन्होंने स्कीम अडानी चालू कर नहीं, सत्तर साल में कांग्रेस ने किसने किया? बीजेपी ने किया कोई?
तो मैं वही कह रहा हूं, तो बीजेपी ने नहीं किया तो उनकी गोद में क्यों बैठे?
जो भी किया आज की डेट में, अगर एक लाइट भी है तो कांग्रेस की ही then है, उसी को तो भाजपा सरकार बेच रही है।
आप शुरू से ही कांग्रेस के साथ रहे, तो बीजेपी के साथ क्यों थे मेरे भाई?
हमारा गठबंधन मुद्दों के आधार पर हुआ था बीजेपी से, जब हमारा उन्होंने बात नहीं मानी चालू करना,
बस मैंने क्या कहा था शुरुआत में, बात नहीं मानी इसलिए छोड़ दिया, आपकी डीलिंग नहीं बनी इसलिए छोड़ दिया, आपकी बात नहीं बन पाई, टिकटों का वितरण और सब कुछ ठीक नहीं हुआ इसलिए छोड़ दिया। आपको नहीं लगता कि बड़ी बड़ी पार्टियां कहीं आपको उपयोग करके बाद में आपको छटकनी ना दे दे?
कोई उपयोग नहीं करेगा। 2022 के समय भागीदारी संकल्प मोर्चा सरकार बना रहा है और आप देख लीजिएगा।
ठीक है, ठीक है, चलिए ठीक है, हो गया आपका। अब ये बताइए, आपसे जो आप चालीस परसेंट जो महिलाओं को जो टिकटें देने जा रहे हैं, ये ठीक है, समझ में आता है, लेकिन इसके साथ ये भी सवाल उठता है कि कल आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, उसमें मौजूद दस लोग, दस में से सात पुरुष थे और तीन महिलाएं थी। इस पर लोग बड़ा चुटकी ले रहे हैं।
लोग चुट्टी ले रहे हैं, जिन्हें उन्हें आदत है चुट्टी लेने की, ले रहे हैं, लेकिन तीन महिला थी ना, तीन तो थी। पहले तैंतीस परसेंट कोटा था महिला का, अब हमारा कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है तो चालीस परसेंट कोटा महिला के लिए बोला है। अब महिला के लिए बोला है तो बिल्कुल चालीस परसेंट ही महिला दिखेंगी आगे, ऐसा नहीं है कि अब, अब आपको कम दिखे।
अब महिलाएं इसलिए आप, आप भी खुश हो रही हैं, आप भी खुश हो रही हैं।
बिल्कुल खुश हो रही हूँ, क्योंकि कहीं हो सकता मुझे भी मौका मिले, मैं भी दावेदार हूँ, मुझे भी मौका मिल जाए तो अच्छी बात है महिला के लिए।
नहीं, अच्छी बात है, नहीं बहुत अच्छी बात है। हाँ, महिलाओं को राजनीति में भी एक जरूरत है, एक फोकस में आने की उनको जरूरत है, हमेशा पीछे नहीं राजनीति में। ठीक है, तो आपको लगता है कि बढ़िया दाव खेला गया आखिरी वक्त पर,
नहीं, बिल्कुल अच्छा दाव खेला गया, बढ़िया है।
लेकिन आपको नहीं लगता कि थोड़ा सा लेट हो गई? अगर पांच साल रुक के यहाँ काम करती।
कोई नहीं लेट हुए, अब जनता बिल्कुल जागरूक है, जनता को सबको पता है कि बीजेपी के सब वो देख चुकी हैं नाटकबाजी, अब ऐसा नहीं होगा।
चुनावों से पहले हर नेता कहता है जनता जागरूक हो गई है, जनता जागरूक हो गई है, जनता जागरूक हो गई है, और चुनाव खत्म होते हैं फिर उसके बाद कहते हैं कि जनता को मूर्ख बना गई है।
देखिए एक बात सुनो, मूर्ख बना गई है ये कुछ नहीं है, मूर्ख जनता इतनी जागरूक है क्योंकि इन सात सालों में कोई काम नहीं।
नहीं, जनता जागरूक है तो किसको वोट देने वाली है?
अब बता देगी, परिणाम आ जाएंगे आपके आगे। अब हम ये तो कहेंगे नहीं जैसे झूठ है क्योंकि एक बार बताओ चुनाव ही किस चीज का, जो अभी मेरे भाई संजय त्यागी जी कह रहे थे कि हम पांचों सीट जीते बैठे हैं, तो वो तो ऐसे कह रहे हैं जैसे उन्होंने जो है बोर्ड
नहीं नहीं, आप नेता में ही जानना चाहता हूँ, जनता जब जागरूक होती है तो उसका मतलब क्या होता है?
भाई हमें भरोसा है अपने ऊपर, हमें अपने किए गए कार्यों पे जो सरकार
टिक वो बोर्ड डाले गए हैं बीजेपी में, उसमें फूल पे फूल पे वोट डाले गए हैं और उन्होंने कह दिया पांच साल जीते हुए हैं।
नहीं, वो कह रहे हैं कि हमें, वो कह रहे हैं कि हमें अपने, हमने जो कार्य किए हैं उस पर हमें भरोसा है।
हमने साढ़े
बता देंगे भरोसा, क्या भरोसा बताओ। जो बच्चों की वजीफा मिलता था वो भी खत्म कर दिया। जो ब-, जो युवा लड़के आज बेरोजगार घूम रहे हैं, उन्हें नौकरी नहीं है, उन्हें कह रहे हैं मोदी जी प-, पकोड़े तलिए, अब पकोड़े तलेंगे बच्चे।
कोई ऐसे मुद्दे, दो मुद्दे जानना चाहता हूँ जो जिसके बेस पर आप इतने कॉन्फिडेंस में हैं। मैं कहूँगा ये कॉन्फिडेंस नहीं, ये कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंस है, और ओवर कॉन्फिडेंस वाला आदमी मुंह के बल गिरता है, ये बात हकीकत है। तो मैं दो वो मुद्दे जानना चाहता हूँ जिसके बेस पे आज जो है आप पांचों सीट जीते पड़े।
आप किस पार्टी को बेहतर मानते हैं? किसको आपको लगता है, आपको लगता है कि कौन सी पार्टी है वो जनता के लिए काम कर रही है?
तो त्यागी जी के जेब में होगा ना पांचों, पांचों सीट त्यागी जी के जेब में होगा,
मैं अपने एक कांग्रेस पार्टी को ही मानता हूँ जो पब्लिक, जो जनता के पक्ष में कहीं ना कहीं है, बच्चों के, युवाओं के,
जब तो इतना कॉन्फिडेंस कह रहे हैं वो।
जनता के लिए आपने कैसे मान लिया कांग्रेस को?
महिलाओं के।
आप कैसे माना, कहाँ आंका कैसे आपने?
वो इसलिए कि देखिए पिछले सत्तर सालों में इतना कार्य क्या है कि कोई भी पहले क्या होता था, सात साल से पहले कोई भी बच्चा अपने पापा से कुछ भी कहता था खाने के लिए, पीने के लिए, तो वो इतना सोचता नहीं था, तुरंत उसको खिला देता था। और आज की स्थिति ऐसी है कि अगर बच्चे ने रोके बोला कि मुझे पाँच रुपए की ये चीज़ चाहिए, तो उसको पाँच साल, उसको पांच बार सोचना पड़ेगा कि मैं लूं या ना लूं, मैं दुलाऊं या ना दुलाऊं।
सत्तर सालों में काम हुआ, आपकी आपकी उम्र कितनी है? आपकी उम्र कितनी है?
अगर मैं उसको पाँच की चीज़ दुला दूंगा तो घर पे मेरे तेल है या नमक है या चीनी है या आटा है या नहीं है, तो उसको इतना सोचना चाहिए। पहले इतना सोचना नहीं पड़ता था, वो तुरंत एक बार बच्चे की डिमांड करने पर उसको पूरी कर देता था।
आपकी उम्र कितनी है?
मेरी उम्र छब्बीस साल है।
आपको सत्तर साल का पूरा पता है।
नहीं, सत्तर साल नहीं तो मैंने सात साल माइनस कर दो, मैंने उन्नीस साल तो कांग्रेस के देखे हैं ना भाई, उन्नीस साल तो मैंने कांग्रेस के देखे हैं, तो उन्नीस साल और सात साल में कोई तो डिफरेंस मुझे नजर आया होगा।
कांग्रेस के काल में स्वर्णिम काल आपको नजर आता था, आप ये कहना चाह रहे हैं?
नहीं, बिल्कुल ठीक था, इससे तो बेहतर था, इस सात साल से तो बेहतर था। हमने पढ़ा, बताओ क्या था सत्तर साल पहले देश में, क्या था बताओ? एक सुई भी नहीं थी। जो भी है शिक्षा दी तो कांग्रेस ने दी, मोबाइल फोन टेलीफोन दिए तो कांग्रेस ने दिए, राजीव गांधी जी ने दिए। बताओ क्या था सत्तर साल पहले?
ये ठीक है, ये बात आपने सही कही, क्योंकि अरे आप ठीक कह रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान में भी नहीं था, जर्मनी में भी नहीं था, फ्रांस में भी नहीं था, और इसके साथ ही जब रूस अलग हुआ तो रूस में भी वहां भी नहीं था, तो हर जगह कांग्रेस की सरकार थी, तभी हर जगह विकास हो गया।
उधर, उधर उन देशों में उधर के लीडर हैं, वहाँ के कार्य करने के लिए आप क्या कांग्रेस ही सारी जगह करेगी? वहाँ पर
डेवलपमेंट आपको नहीं लगता कि पूरी दुनिया में हुआ है?
दुनिया में हुआ है तो वही तो मैं कह रहा हूँ, जैसे इन्होंने बोला कि अब ये सीवर लाइन बिछ रही है, तो कहीं ना कहीं कार्य विकास तो पीछे से ही होता आ रहा है ना।
आज की बातें कर, आज की बातें करते हैं, कांग्रेस के सत्तर साल की बातें नहीं करेंगे, आज की बातें कर रहे हैं, इसलिए मैं बात कर रहा हूँ।
तो आज की बातों के लिए तो मैंने पूछा कि दो मुद्दे मुझे आज के, आज के मुद्दे दो बता दीजिए जिसके बेस पे आप पांचों सीट जीते पड़े हैं।
ठीक है, चलिए दो मुद्दे इनको बता दीजिए, बड़ा उत्सुकता है, दो मुद्दे बताइएगा। हाँ,
नौजवान है हमारा, मैं कहना चाहूंगा कि हमारी इस गाजियाबाद में एक तो ये विधानसभा बता दें मुझे पांचों में से, मैं उसी विधानसभा के बता दूं इन्हें दो। और मुद्दे नहीं कहोगे, विकास कार्य कहोगे। मुद्दे आपके मन में है, मुद्दे लोग आप बनाते हो, हम विकास कार्य के दम पे जा रहे हैं, मुद्दे नहीं है हमारे विकास कार्य। आप बताओ कौन सी विधानसभा के बताऊं?
आप बूझिए उनसे कौन सी विधानसभा में जानना चाहते हैं, कौन सी
आप साहिब आप आप साहिबाबाद साहिबाबाद विधानसभा का बता दीजिए।
साहिबाबाद विधानसभा में। आप सुनिए सुनिए, अरे भाई।
नहीं नहीं, आप देखिए ऐसा मत करिए। आप जो पहली पंक्ति में जो लोग बैठे हुए हैं, आप ही लोग बोल रहे हैं, मैं चाहता हूं कि जनता भी कुछ बातचीत करे। नहीं नहीं, आप रुकिए, आप रुकिए, आप रुकिए, आप रुकिए, आप रुकिए, आप आप रुकिए, आप रुकिए। नहीं, मैं समझ गया, मैं समझ गया, मैं नहीं, मैं बात करूंगा, जनता से बात करूंगा। आप पहली पंक्ति में जो बैठे हैं, ठीक है, आपसे हो गए सवाल जवाब। आप अपना नाम बताइएगा।
भाई साहब।
ठीक है, नहीं आप आप बता दीजिए, ठीक है, अपना नाम बताइएगा।
<laughs> मेरा नाम राजीव शर्मा है जी।
ठीक है, राजीव शर्मा साहब, आप क्या करते हैं?
मैं एक प्राइवेट जॉब करता हूँ।
ठीक है, राजीव शर्मा साहब, आप देख रहे होंगे किस तरीके से जो पार्टी सत्ता में है, क्योंकि प्रभाव पड़ता है आम आदमी पर, बड़ा प्रभाव पड़ता है कि सत्ता किसके पास है, कौन सी राजनीतिक पार्टी किस विचारधारा के साथ चल रही है, जो आपको फायदा देती है या आपको नुकसान कर जाती है कहीं ना कहीं। आपने तो इससे पहले जो सपा का शासन था वो भी देखा होगा, आपने बसपा को भी देखा होगा, आपने कांग्रेस को भी देखा होगा, आज आप बीजेपी को भी देख रहे हैं।
मैं
आप ये बताइए, नीयत और नियति में किसकी क्या अंतर नजर आता है?
47 इयर्स के करीब का हूँ और मैं ये समझता हूँ कि मैं एमएससी बीएड हूँ और एमएससी होने के बाद भी मुझे कांग्रेस की या बीजेपी कांग्रेस की या सपा की या बसपा की गवर्नमेंट में मुझे कोई जॉब नहीं मिली।
हाँ, तभी, हाँ। हम्म, हम्म। हम्म।
मैं एक प्राइवेट जॉब करता हूँ। अपने जितना मैं जिसके लायक हूँ मैं उतना काम करता हूँ।
हम्म।
ठीक है जी। बाकी जो आजकल जो मैं पहले और मैंने अब देखा, अब में मुझे एक अंतर दिखाई दिया।
राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में कितना अंतर आया? हाँ
देखिए, मैं लोकल की बात करता हूँ तो लोकल में जो कानून व्यवस्था है उसमें वाकई बहुत ठीक है। मेरी बेटी जब पहले ट्यूशन जाती थी तो मुझे बहुत ज़्यादा चिंता होती थी, आज उतनी नहीं है, बहुत सुधार है। दूसरा, कन्या विद्याधन, इसकी अगर मैं बात करूं तो कन्या विद्याधन गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा चलाया है।
ठीक है, मैं समझ गया। आप कह रहे हैं कि अपराध पर जो लगाम लगाने का कारण है वो किया है। ठीक है, आप कुछ कहना चाहेंगे? आपका नाम क्या है?
नाम मोनू है जी।
मोनू जी, कहाँ रहते हैं आप?
शानी रहता हूँ जी।
यहाँ नहीं रहते हैं। अच्छा ठीक है, आप करते क्या है?
मेरा चिकन शॉप है।
ठीक है, शॉप है आपकी। ये बताइए कि आपने सपा को देखा, अब बीजेपी को देख रहे हैं, तमाम जो पार्टियां हैं वो आपके सामने आती हैं, आपके सामने ही है। कांग्रेस भी इस बार आपके सामने है, सपा आती रहती है, बसपा भी है, बीजेपी तो है ही है। आप किस पार्टी को समझ रहे हैं, किस पार्टी का माहौल आप देख पा रहे हैं?
देखिए, हम ये देख
माहौल समझ रहे आए हैं हम, किस पार्टी का माहौल है, माहौल बताइए आप किस पार्टी का देख रहे हैं?
माहौल इस टाइम बीजेपी का चल रहा है और यहाँ मैं लोकल में रहता हूँ। अब से काफ़ी पाँच सात साल पहले में और अब में इतना फ़र्क है कि यहाँ टोटल तो सीवर लाइन डल चुकी है। पूरे श्यानी, घूकना, नंदग्राम सारे में टाइलें लगी हुई है। कभी इससे पहले सात साल पहले यहाँ पे इस तरीके के कार्य नहीं हुए। जब से बीजेपी पूरे गड्ढे मेरी चिकन शॉप है टंकी के पास, वहाँ से सात साल पहले मेरी दुकान पे, मेरी दुकान के सामने,
नहीं नहीं, जनता को सुनिए, जनता को सुनिए, नेता को संयम होना चाहिए।
मेरी दुकान के सामने तीन तीन फीट चार चार फीट गड्ढे थे और अब वहाँ पक्की सड़क है, आज वहाँ पक्की सड़क है। ठीक है, पहले लड़के ऐसे घूमते थे दुकान पे, दुकान के आसपास।
नहीं नहीं रुकिए, अब यहाँ मजाक नहीं चल रहा, आप रुकिए, मजाक नहीं चल रहा। हाँ
आज इतनी सख्ताई है कि लड़के बाइकों पे नहीं घूम सकते, बदतमीजी नहीं कर सकते। कानून व्यवस्था इतनी मजबूत, इतनी स्टीक है कि जिसका कोई जवाब
चलिए ठीक है, चलिए मिल गया आपका पक्ष मिल गया, ठीक है। नहीं नहीं खुश मत होइए, खुश। हाँ कहाँ कौन किसान है?
इनसे भी आप पूछ लीजिए, ये सुरेंद्र प्रकाश त्यागी किसान बैठे हुए, किसान क्या सोच रहा है बूझ लीजिए।
आपके कहने से थोड़ी ना पूछेंगे, रुकिए आप रुकिए, ठीक है ठीक है, हाँ ठीक है। आप वो जब कह रहे थे कि सीवर लाइन बिछ गई, इन बीजेपी की सरकार में सब काम हुए हैं, तो आप कुछ क्या कह रही थी? आप बिफर पड़ी उन पर।
नहीं, मैं बिखर नहीं गई, मैं सच्चाई कह रही हूँ। मैं पार्षद हूँ वार्ड नंबर छः की, और हमने जितना प्रयास,
क्रेडिट का काम, क्रेडिट का मसला पड़ गया यहाँ पर। हाँ
जितना हमने काम किया है क्षेत्र के लिए, ये जो सीवर लाइन है ये हम लेके आए हैं।
ठीक है, आप पार्षद है, अच्छा मुझे ये चीज अभी ठीक है, आप ये बताइए, आप पार्षद है तो तो बड़ी तनातनी रहती होगी बीजेपी के साथ, आपकी बड़ी तनातनी रहती होगी, आप पार्षद भी हैं और ऊपर बीजेपी है आपके, बड़ी तनातनी चलती होगी।
ऐसा नहीं है कि
काम करवाने में फिर कैसे हो पाता है, सामंजस्य कैसे बैठता है? अगर आपने काम करवा लिया तो सामंजस्य तो कहीं ना कहीं ठीक बैठ रहा है आपका बीजेपी।
जनता ने हमें वोट दिया और हमें चुना है, तो हम ज, जनता के हित में तो हम लड़, इतना तो लड़ना जानते हैं, इतना तो हम काम कराना जानते हैं। ऐसा नहीं है कि सब जगह बीजेपी की चलेगी। क्या हम भुट्टे भूनने गए वहाँ पे?
समझ गया मैं, कद्दावर पार्षद हैं आप इस क्षेत्र की, ठीक है चलिए। हाँ हाँ हम्म हाँ।
विकास देखा होगा अभी, अभी आप जिस रास्ते से आए हैं उस रास्ते की सड़क देखी आपने, वो विकास का नारा है, ठीक है ना। आप जिस रास्ते से आए हैं और
नहीं हम तो एलिवेटेड हाईवे से आए, हमें तो ठीक। हाँ
नहीं नहीं, एलिवेटेड के बाद आप नंदग्राम में घुसे नहीं घुसे तो रो- रोड कैसा मिला आपको?
हाँ हाँ,
पानी भरा हुआ मिला होगा, खड्डे उतने ही मिले होंगे। यह है विकास। देखिए, विकास कहना और करना दोनों में बड़ा अंतर होता है। और विकास एक वो भी था जिसे मरवा दिया गया, देख लीजिए। ब्राह्मण नहीं नहीं, समस्या नहीं, समस्या नहीं, मैं बताऊं।
आपको बड़ा, आपको उससे समस्या है? आप अच्छा, अब आप फंस गए, अब आप फंस गए। आपका नाम क्या है, पूरा नाम बताइएगा अपना।
हाँ, सत- सत्येंद्र उपाध्याय, बिल्कुल।
आगे क्या है? सत्येंद्र उपाध्याय, ठीक है। रुकिए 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 सत्येंद्र उपाध्याय साहब, आप ये समझिए कि जब तक, एक मिनट एक मिनट, जब तक जब तक आपकी तरह जनता ये सोचती रहेगी कि आपराधिक छवि का जो आदमी है उसमें भी अपना जात ढूंढ लेगी, आपको तकलीफ क्यों है?
अभी मैं बताऊंगा। नहीं, ब्रजेश सिंह के खिलाफ क्यों नहीं होते?
विकास दुबे, विकास दुबे की मौत पर आप नहीं नहीं, विकास दुबे की, विकास दुबे की मौत पर आपको दुख क्यों है?
ब्रजेश सिंह के खिलाफ क्यों नहीं होता? ये यहाँ पे देखिए जातिवाद
विकास दुबे को अगर मारा गया, उसको मारा जाना चाहिए था, आपको दुख किस बात का है?
दुख नहीं है, लेकिन और भी गुंडे हैं, और भी गुंडे हैं, जितने गुंडों के खिलाफ कार्रवाई हुई,
आपको दुख, आपने बोला, आपने बोला, नहीं नहीं, एक एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, मैं कहता हूं हर गुंडे को मारा जाना चाहिए। आप विकास दुबे की बात को लेकर अभी तक दिल में क्यों रखे हुए हैं? आपकी जुबान पर आई अभी ये बात, आपकी जुबां पर आई रहेगी। अच्छा,
जब तक जातिवाद होगा, जब तक धर्म के प्रति होगा, नहीं नहीं, नहीं हम नहीं बने।
आप जातिवाद के सबसे बड़े प्रतीक बन गए यहाँ पर।
सबसे
आप नहीं रुकिए, ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि विकास दुबे को लेकर मेरे मन में टीस रहेगी जब तक जातिवाद रहेगा। आपको पता है आप जातिवाद का सबसे बड़ा प्रतीक है यहाँ।
खुशी दुबे, खुशी दुबे जो आज जेल में बंद है, उसका गुनाह, विकास दुबे अपराधी था, लेकिन खुशी दुबे कौन है?
वो कोर्ट का मामला है, कोर्ट का मामला है, कोर्ट का मामला है।
नहीं नहीं, अब जब इन पे आए तो कोर्ट का मामला है, और अपनी बातों कहा जाए तो कोर्ट का मामला नहीं होता है।
रुकिए, विकास दुबे को लेकर नहीं, नहीं, विकास दुबे को लेकर, विकास दुबे को लेकर आप इतना परेशान क्यों हैं?
नहीं, विकास दुबे नहीं, मैं और अभी और चीजें बता रहा हूँ।
आप अपराधी को, आप अपराधी को, एक अपराधी को सिर्फ वो आपका सजाती है, आपकी जात का है, आप इतनी उसके लिए दिल में वो रखे हुए हैं अभी तक।
वो मीडिया का काम है कि कहना कि है, सजाती नहीं होता।
नहीं, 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 मैं ये जा, नहीं, मैं जानना चाहता हूँ, इससे पहले भी मैं एक दो जगह गया, वहां पर भी मैंने ये चीज नोटिस करी कि जो ठाकुर है वो जो स्थानीय जो सबसे बड़ा वहां का माफिया है उसको लेकर दिल में बड़ा वो रखता है, आखिर में वोट उसी को दे आता है।
जितने एनकाउंटर हुए, जितने एनकाउंटर हुए, जितने एनकाउंटर हुए, तो बताइए कितने ठाकुरों के हुए, कितने औरों के हुए?
और ऐसे ही आप जैसे लोग, आप जैसे लोग, आप जैसे लोग जो विकास दुबे महज क्योंकि, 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 क्योंकि वो ब्राह्मण है, क्योंकि वो ब्राह्मण है, आप जैसे लोग, आप जैसे लोग, आप जैसे लोग क्योंकि वो ब्राह्मण है, विकास दुबे को जायज ठहरा रहे हैं आप।
नहीं, हमने जायज नहीं कहा, हमने कहा एक विकास ये था और एक विकास वो था।
आप महज, आप महज ब्राह्मण हैं, आपने इसलिए कह रहे हैं कि विकास दुबे को क्यों मार दिया गया?
नहीं नहीं, अभी हमने जो कहा आप सुनिए कि एक विकास ये है और एक विकास वो था, ठीक है।
हम्म।
ऐसे ही मारा जाए क्या? उसे गाड़ी गिरा के मारा जाएगा क्या किसी को? अगर आप आज पत्रकारिता करते आज पत्रकारिता करते हो, आप पत्रकारिता करते हो, सुन लीजिए पहले, सुन लीजिए, आप पत्रकारिता करते हो और आप रास्ते में जा रहे हो और आपके साथ हो, पत्रकार भी मरे, ये क्राइम जीरो कहते हैं, गुनाहगार था, सजा होनी चाहिए थी।
क्यों नहीं मारा जाना चाहिए? वो आठ पुलिस वालों की हत्या कर देगा क्या? वो आठ पुलिस, आप आठ पुलिस वालों की हत्या करेगा वो? नहीं, वो आठ पुलिस वालों की हत्या करेगा। आप पुलिस वालों की, आठ पुलिस वालों की हत्या करेगा वो। आठ पुलिस वालों की हत्या करेगा वो। आठ पुलिस वालों की हत्या करेगा वो। आठ पुलिस वालों की हत्या करेगा।
न्यायालय में भरोसा नहीं है क्या इनको? न्यायालय में भरोसा नहीं है
अगर, अगर जनता इस चीज को देख रही है, अगर जनता इनको देख रही है, इनका चेहरा दिखाइए जरा, इनका चेहरा दिखाइए, एक मिनट रुकिए, इनका चेहरा दिखाइए। आप उस चीज के प्रतीक बन चुके हैं, एक माफिया को, एक गुंडे को, एक बदमाश को, आठ लोगों का कत्ल करने वाला।
बिल्कुल नहीं। अभी भी मैं कहता हूँ, मैं कह रहा हूँ सजा मिलनी चाहिए, सजा मिलनी चाहिए, सजा मिलनी चाहिए थी
आपको पता है, आपको पता है, आपको पता है जो सीओ था, जो सीओ था, जो डीएसपी साहब थे, वो भी ब्राह्मण थे, उनकी हत्या की गई, पैर काटा जिस आदमी ने, उसको लेकर जब उसकी हत्या की गई, उसका एनकाउंटर किया गया, तो आपके मन में उसके लिए दुख है?
ब्राह्मण, मैं भी कह रहा हूँ। लेकिन क्या, क्या देखिए आप, मैं यही चीज पूछना चाह रहा हूँ, सुन लीजिए। नहीं नहीं, दुख नहीं है, मैं जो पूछ रहा हूँ उसका आंसर दीजिए।
आपके मन में उसके लिए दुख है? आपके मन में उसके लिए दुख है क्योंकि आप ब्राह्मण हैं इसलिए।
अभी जो नहीं नहीं नहीं, नहीं।
ये बहुत गलत बात है, रुकिए आप, ठीक है।
ये कह रहे हैं हमारे संजय त्यागी जी कि जो का उसमें लखीमपुर खेड़ी में जो कांड हुआ उसमें जो ड्राइवर था वो कांग्रेस का ड्राइवर था, इनका कहना है।
हाँ,
मैं दे देता हूं,
क्या कांग्रेस का ड्राइवर था?
कांग्रेस का ड्राइवर था,
इनसे ये पूछिए जरा, इन्होंने कांग्रेस पूर्व पूर्व सांसद तो फिर तो बीजेपी में क्या करने गया था?
मैंने कांग्रेस के पूर्व सांसद का बेटा, मैं आपको एक मिनट सुनिए, आप सुनिए, आप सुन तो लीजिए। अरे सुन,
डोनाल्ड ट्रंप का ड्राइवर तो नहीं था, शेख हसीना का ड्राइवर तो नहीं था, किसका ड्राइवर था?
सुनिए भाई, सुनिए, मैं अर्गनल नहीं कर रहा भैया।
कुछ भी अनर्गल बात करेंगे आप।
जो तीन गाड़ियां थी उस काफिले में, एक मिनट सुनिए, सुनने की क्षमता रखिए।
अरे भाई, ये तो सुरक्षा पर सवाल उठ गया बीजेपी के लोगों पर कि बीजेपी का एक गृह राज्य मंत्री है, उसकी गाड़ी कांग्रेस वाला चला रहा है, पीछे गनर जो है वो समाजवादी पार्टी का है, इसके बाजू में जो गनर है वो सुभाषपा का है।
अरे भाई सुनिए, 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 अपने मियां मिट्टू नहीं बन रहे आप, सुनिए।
अरे आप तो बड़ी कमाल की बात करते हैं भाई, बड़ी कमाल की बात करते हैं आप। नहीं नहीं, रुकिए रुकिए रुकिए, आप बड़ी कमाल की बात कर रहे हैं, ठीक है।
हाँ हम कह रहे हैं, मैं, मैं कायम हूं।
देखे,
योगी, योगी जी के साथ, एक मिनट, एक, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, योगी जी के साथ जो गनर चलते हैं वो कौन कौन सी पार्टी के हैं? जो योगी जी का ड्राइवर है वो कौन सी पार्टी का है? आप एक चिप्पा दीजिए, हम अपने चैनल पे आज शाम को चलवाएंगे।
मंत्री जी के ड्राइवर, आप पूरी बात दरअसल सुनते नहीं, आप अपने मतलब की बात ये भी उठा लेते हैं।
आप अनर्गल बात करेंगे क्या, सुन के क्या करेंगे उसका?
सुनिए ना, वो जो काफिला था उसमें तीन गाड़ियां थी, सारे व्यू सारे वीडियो देश की जनता ने देखे हैं, वो आज भी मौजूद है, दोबारा देख लिए जाएं उन्हें।
हाँ,
और तीसरे नंबर पे जो गाड़ी थी फॉर्चूनर, उसमें वो गाड़ी को कौन ड्राइव कर रहा था, मैं ओपन चैलेंज करता हूं, अगर वो कांग्रेस सांसद का पुत्र ना हो, पूर्व सांसद का, टक्कर ठीक है, टक्कर तो
टक्कर कौन सी गाड़ी से लगी? ठीक है, ठीक है, कैसे ठीक है ये? ठीक है, ठीक है, वाह वाह भैया वाह, ठीक है, वाह, कमाल की बात है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कैसे ठीक है?
वो लीजिए सुनिए, टक्कर लगी, वो गाड़ी
नहीं ठीक कैसे है? हाँ हाँ, टक्कर लगी ठीक है, टक्कर लगी ठीक है, हाँ।
टक्कर लग गई, एक हादसा था, ठीक, दुर्भाग्यपूर्ण था, न्यायपालिका अपना काम करेंगे, कानून अपना काम करा। हम ये कह रहे हैं कि अगर कांग्रेस कौन क्या
दुर्भाग्यपूर्ण आपका बयान है, दुर्भाग्यपूर्ण वो जो आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं टक्कर लगी ठीक है, दुर्भाग्यपूर्ण था।
नहीं नहीं नहीं, मैं वो नहीं कह रहा, आपने कहा, मैंने उस सवाल के जवाब में
हम्म। मतलब आप ये समझिए, uttar pradesh की जनता, तेईस करोड़ जनता संभल कर चले, तेईस करोड़ जनता, एक मिनट रुके, uttar pradesh की तेईस करोड़ जनता, मैं आपकी बात रख देता हूं आगे, uttar pradesh की तेईस करोड़ जो जनता है वो संभल कर चले, वरना इनका कोई गृह राज्य मंत्री, कोई और मंत्री आपको टक्कर मार देगा, फिर ये कह देंगे कि दुर्भाग्यपूर्ण तो है ही,
कानून ने अपना काम किया है, कानून ने अपना काम किया है, कानून ने अपना काम किया है।
दुर्भाग्यपूर्ण है।
मैं ये कह रहा हूं,
क्या काम किया कानून ने? एक मिनट, कानून ने क्या काम किया?
कानून ने उनको अरेस्ट किया।
आप फंस गए, कानून ने अरेस्ट किया, पांच दिन बाद अरेस्ट किया, जब इनकी नेता वहां पर पड़ी नहीं, पांच दिन बाद अरेस्ट किया।
होती है, जांच होती है।
हाँ
नहीं, इन्होंने कांग्रेस वालों ने रा,
ऐसे गेस्ट हाउस में जिसमें झाड़ू भी लगानी,
हाँ हाँ,
राजस्थान में
झाड़ू भी झाड़ू भी हमारी माननीय प्रियंका गांधी जी को लगानी पड़ी ऐसे गेस्ट हाउस में। शर्म की बात है, बहुत शर्म की बात है।
वो दिखावा था केवल, देख
दिखावा नहीं था।
देखिए, जब प्रियंका गांधी जी, प्रियंका गांधी जी, नहीं नहीं रुकिए, प्रियंका गांधी जी रुकिए, प्रियंका गांधी जी जब झाड़ू लगा रही थी तो उनके बाजू में जितनी झाड़ू में, जितनी झाड़ू में सीके थी, रुकिए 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 रुकिए, जब प्रियंका गांधी झाड़ू लगा रही थी तो झाड़ू में जितनी सीके थी उतने ही आदमी उनके आसपास थे जो उनको वीडियो बना रहे थे। ठीक है, आप क्या कह रहे हैं इस पर?
हम ये कह रहे हैं कि उन्हें संस्कृति का, भारतीय संस्कृति का, राजनीति का तो उन्हें ज्ञान जब होगा, उन्हें भारतीय संस्कृति का यही ज्ञान
आपको किस चीज का ज्ञान है? आपको टक्कर मारने का ज्ञान है, उड़ाने का ज्ञान है, फिर कहना दुर्भाग्यपूर्ण है, निंदा है। हाँ ठीक है, आप तो नहीं थे कहीं उनके ड्राइवर?
नहीं, हम नहीं थे बिल्कुल भी ड्राइवर उनके, वो तो क्या ही
आपके तो दो हेलीकॉप्टर, आपके पास एक ही जवाब है, दो हेलीकॉप्टर उतरने वाले हैं, जवाब मिल जाएगा।
गाड़ी चढ़ा के वो तो कह रहे ठीक है, जब इतनी शर्मनाक बात बोल दी है तो फिर सत्ताईस को उतर जाएंगे हल्दरपुर के मैदान में।
ये दो हेलीकॉप्टर कहां से उड़े हैं, कब तक आएंगे, तब पता चल जाएगा।
सत्ताईस को ग्यारह बजे तक हल्दरपुर के मैदान में,
सत्ताईस को ग्यारह बजे uttar pradesh में बहुत बड़ी क्रांति आने वाली है, बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन आने वाला है, क्योंकि सुभाषपा के दो हेलीकॉप्टर हैं, पता नहीं कहां से उड़े हैं, वो आने वाले हैं, उतरने वाले हैं। समय क्या बताया?
ग्यारह बजे सत्ताईस अक्टूबर हल्दरपुर।
ग्यारह बजे सत्ताईस अक्टूबर को धरती हिलने वाली है uttar pradesh की, सुभाषपा के दो हेलीकॉप्टर उतरने वाले हैं। डर लग रहा है?
किस बात का डर?
सुभाषपा के दो हेलीकॉप्टर उतरने वाले हैं सत्ताईस तारीख को ग्यारह बजे।
तो इन्होंने हेलीकॉप्टर ही तो उड़ाए हैं अब तक, करा क्या है?
आपके ने किसा, आपने किसानों को उड़ाया?
हैं, क्या पता उनके नेता
ये अभी न, ये अभी नए नए हेलीकॉप्टर वाले हैं, अभी तो ये नए नए हेलीकॉप्टर वाले हैं भाई, नए
क्या पता उनके नेता उतर रहे हो, पता क्या पता
ऐसा तो नहीं है कहीं इन्हीं के दिए हुए हेलीकॉप्टर उड़ा रहे हैं आप?
क्या पता उनके नेता उतर सकते हैं, इसलिए तो उनके पास जवाब ही नहीं इस बात का।
आप बात बड़ा फंस जा फंसने वाली करते हैं। आपने ये पूछा कि सत्तर साल में कांग्रेस ने सब कुछ किया, कांग्रेस ने सब कुछ किया, आप कह रहे हैं कि हेलीकॉप्टर में बीजेपी भी उतर सकती है।
बिल्कुल उतर सकती, बिल्कुल उतर सकती है।
आपका पॉइंट ही नहीं सही है, आपकी कोई विचारधारा नहीं है खुद की।
अभी आप, अभी आपने पंद्रह
जो आपको सीटें दे देगा, टिकट दे देगा, मंत्री पद दे देगा, वो उससे आप खुश, उसकी तरफ चल लेंगे।
लीजिए, सुन लीजिए भैया, सुन लीजिए आप अर्नब गोस्वामी जी तो मतलब सुन लीजिए एक मिनट जरा। पंद्रह तारीख को भागीदारी संकल्प मोर्चा की लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसमें भागीदारी संकल्प मोर्चा के ग्यारह घटक दल हैं, सब लोगों ने मिलकर ये फैसला लिया है कि चार मांगे, पुलिस विभाग में सप्ताह में एक छुट्टी हो और आठ घंटे की ड्यूटी हो, तीन सौ यूनिट तक बिजली बिल मुफ्त, फ्री, फ्री शिक्षा एवं अनिवार्य शिक्षा, और स्वास्थ्य विभाग में गरीब जनता को फ्री इलाज के लिए।
पर्दे के पीछे की मांगे बताइए,
जो भी पार्टी हमें लिखत में देगी हम उसके साथ गठबंधन करेंगे और सत्ताईस तारीख को आपको पता चल जाएगा।
आपको लगता है कि कोई भी पार्टी आपको लिखत में देगी?
अभी वर्चुअल पिछली बार भाजपा ने बोला, उनने किया नहीं, तो डेढ़ साल में मैं हमने सत्ता छोड़ दिया।
वो लिखित दिखा दीजिए जनता को जरा।
तो इस बार भाजपा से लिखित में मांगा गया है कि आप लिखित में देंगे तो नहीं, लिखित में भाजपा ने दिया नहीं था, तभी तो हम पिछली बार भाजपा ने लिखित में नहीं दिया था, इसीलिए तो हम कह रहे हैं भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी झूठ बोलने वाली पार्टी।
जो पिछली बार इन्होंने लिखित में दिया था वो दिखा दीजिए जरा। पिछली बार फिर क्यों चले गए थे? अभी आप कह रहे थे कि हेलीकॉप्टर से बीजेपी भी उतर सकती है, और आप उस हेलीकॉप्टर में बैठकर उस हेलीकॉप्टर में बैठकर उड़ भी सकते हैं।
तो कह तो रहे गठबंधन के दरवाजे खुले हैं, बीजेपी नहीं, अखिलेश जी भी उतर सकते हैं, आदरणीय मायावती जी भी उतर सकती हैं और प्रियंका गांधी जी भी उतर सकती हैं और भारतीय जनता पार्टी उतर सकती है। सत्ताईस को
मतलब कुछ पता ही नहीं है। ये वो ये वो लोटा है जो कहीं भी जाकर ढुनक सकते हैं। ठीक कहा?
कहीं नहीं, सब कुछ ओके हो चुका है, बस सत्ताईस को इंतजार है, सत्ताईस को आप देख लीजिए।
सत्ताईस को ग्यारह बजे इनका पता लगेगा ये है किस तरफ, इनका अभी तक पता ही नहीं है। हाँ।
जन ये कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी भी उतर सकती है, मायावती जी बहन जी उतर सकती हैं, अखिलेश जी उतर सकते हैं, सो प्रियंका जी।
आप तो नहीं उतर जाएंगे, वो कह रहे हैं आप भी उतर सकते हैं।
अरे तो भाई इनसे पूछिए फिर जनता के मुद्दे कहाँ गए? अभी तो ये हमारे साथ विरोध कर रहे हैं, सत्ताईस तक सब कुछ ठीक हो जाएगा।
सत्ताईस को ग्यारह बजे।
नहीं, सत्ताईस को ग्यारह बजे सब कुछ ठीक हो जाएगा। आप इनसे क्वेश्चन कीजिए, आप इनसे क्वेश्चन कीजिए ना, ये इस सवाल का जवाब मैं क्यों दूं? इस सवाल का जवाब उनसे लीजिए।
हम्म हम्म बताइए।
मेरे छोटे भाई का कहना यह है,
आपके छोटे भाई, अरे यहीं बैठे हैं हेलीकॉप्टर में, यहीं बैठे हैं हेलीकॉप्टर में, हेलीकॉप्टर में यही बैठे हैं।
अरे मेरी बात सुनिए, पहले बात सुन लीजिए, बात सुन लीजिए,
पहले ही मैं पहले ही ग्यारह बजे से पहले मैं खुल्लम खुल्ला बोल देता हूँ, हेलीकॉप्टर में यही बैठे हैं।
आप बीच में मत बात, आप बात मत कीजिए।
वो सीधे बोल गई, बात रखी नहीं पाई थोड़ी देर भी, उन्होंने कह दिया छोटे भाई
बैठे हो सकते हैं इसमें, हो भी सकते हैं, हो।
मैंने ये कहा, मैं तो भाई यही कह रही हूँ त्यागी जी,
ठीक है, अभी हेलीकॉप्टर कहाँ पहुंचा बता दीजिए अभी। हाँ
उनका ये कहना नहीं है। आप जैसे उन्होंने ये कहा कि हमने बीजेपी जब ज्वाइन की तो हमने अपने वादे रखे, लेकिन ये कह रहे हैं कि अब हम उनके साथ जाएंगे जो हमें लिखित रूप में देगा। अब ये उसके साथ जाना चाहते हैं जो इन्हें लिखित रूप में ये देगा।
दे दिया।
अब, अब ये तो इन्हें पता होगा ना, लेकिन इनका कहना यही है, इनका कहना यही है जो बड़े
अरे भैया हो गई 27 तारीख। ये एक मूवी आई थी दृश्यम, उसमें कहता था कि 2 अक्टूबर को यहाँ गए थे, पनवेल गए थे, घूम के आए थे। आपने उसी की तरह रट्टा मरवा दिया, 27 तारीख को 11 बजे दो हेलीकॉप्टर उतरेंगे, 11 बजे दो हेलीकॉप्टर उतरेंगे।
सत्ताईस तारीख को हेलीकॉप्टर।
ठीक है, आप ये बताइए, ठीक है आपने इशारों इशारों में बता तो दिया कि हेलीकॉप्टर में आप ही बैठी हैं, लेकिन ठीक है चलिए ये अपना होता है कि ठीक है ये लोकतांत्रिक व्यवस्था है,
मेरे, ये तो मेरे बड़े नेता जाने, मेरे बड़े नेता जाने, मैं इतनी छोटी बड़ी बात नहीं करती क्योंकि मैं विधानसभा में हूँ और पार्षद हूँ, मैं अपने विधानसभा की ही बात करती हूँ।
तो प्रत्याशी की भी बात होने वाली है आपकी, अब तो टिकट भी मिलने वाला है।
मैं अपने मैं अपने विधान मैं अपने विधानसभा की बात कर सकती हूँ। मैं ये बात कर, कहना चाह रही हूँ कि एक बार बताओ, आज जो सिलेंडर एक हजार रुपये का है,
नहीं, ये चीज, ये चीज अच्छी है कि अब क्या है कि प्रियंका गांधी जी ने जब से ये बात की है कि 40% जो टिकट है वो महिलाओं को दी जाएगी, ये अच्छी चीज है क्योंकि इससे क्या होगा कि महिलाएं जो है, गृहिणियां जो हैं वो भी बाहर आएंगी, उन्हें भी मौका मिलेगा और बहुत सी ऐसी चीजें होती है जो गृहिणियां अच्छे से समझ पाती हैं, महिलाएं अच्छे से समझ पाती है, तो उसको भी फोकस मिलेगा, उसको भी बल मिलेगा।
जब इन्होंने सिलेंडर फ्री में बांटे मोदी जी ने, उस टाइम पर इन्होंने कहा सिलेंडर उस टाइम चार सौ, पहले कांग्रेस की सरकार थी तो साढ़े चार सौ, चार सौ रुपए का, जब दो रुपए बढ़ते थे तो बीजेपी वाले हाय उल्ला हाय उल्ला।
तो आप क्यों नहीं करते हाय उल्ला? यही तो विपक्ष कमजोर मान रहे हैं, आप क्यों नहीं कर पा रहे?
ये, ये लेकिन ऐसा नहीं, हम भी करते हैं, लेकिन आज इन्होंने एक हजार रुपए का सिलेंडर कर दिया। जब इन्होंने ये कहा कि चूल्हे पे रोटी बना, पूरी मेरी बात, पूरी बात सुन मेरी पूरी बात सुन लीजिए।
आप देखिए, देखिए मैं आपको एक मिनट यहाँ पे, यहाँ पे आपकी बात सुन रहा हूँ, बस सुन रहा हूँ, बस सुन रहा हूँ, एक बात कर लूँ फिर। आपने कहा कि जब ये विपक्ष की भूमिका में थे तो 2 रुपए का सिलेंडर बढ़ता था, रेट बढ़ता था, तो ये हाय हुल्ला हाय हुल्ला करते थे, तो ये विपक्ष का काम है। आप विपक्ष में आप क्यों नहीं कर पाते? आप भारत बंद की बात करते हैं, खुद के कार्यालय बंद कर लेते हैं, दुकानें खुली रहती हैं।
नहीं, ऐसा नहीं है। आप ऐसे कैसे कह देंगे भारत दुकानें बंद है, क्या कहते हैं आपको दुकानें खुली हुई हैं।
वही तो कह रहा हूँ, विपक्ष अपना काम वो मजबूती के साथ क्यों नहीं कर पा रहा?
दुकान क्यों कर रहे हैं, कर रहे हैं हम, हम भी कर रहे हैं, लेकिन हमने कभी, हमने काम किया, हमने काम पे विश्वास किया, ना कि हमने शोर मचा के काम किया।
आप हाय हुल्ला क्यों नहीं कर रहे हैं आज? उन्होंने 1000 रुपए कर दिए, जनता के आपकी तो जिम्मेदारी है, विपक्ष की भी जिम्मेदारी होती है।
और जनता आज दोबारा से याद करती है कांग्रेस को। आज जनता कहती है कि कुछ भी था लेकिन कांग्रेस का टाइम ही बढ़िया था।
ठीक है, आप बताइएगा, ये बताइए विधानसभा में अब आखिरी आखिरी कमेंट रहेगा तीनों नेताओं से मेरा, ठीक है, आखिरी आखिरी कमेंट रहेगा। ये बताइए कि अब आप आखिरी बार अगर जनता से सीधे बातचीत करना चाहें तो साहिबाबाद जन, विधानसभा की जनता के लिए बीजेपी के पास क्या मुद्दे हैं, किस तरीके से आप चुनाव में उतरकर सामने आने वाले हैं?
मैं साहिबाबाद विधानसभा की जनता से एक अपील करना चाहूंगा, जागरूक जनता से, कि योगी जी का जो सुशासन साढ़े चार वर्षों का रहा है uttar pradesh के अंदर, जो भयमुक्त भ्रष्टाचार मुक्त सरकार ने काम किया है, मान्य भ्रष्टाचार मुक्त दंगे रहित जो शासन सुशासन भारतीय जनता पार्टी ने दिया है माननीय योगी जी के नेतृत्व में, उस पर हमें देश की जनता की समझ पर कतई रत्ती भर नहीं।
अटकिए मत, एक बात बताइए। हाँ ठीक है, आप सुरक्षा की बात करें, सुरक्षा को लेकर आप आगे बढ़ेंगे, वही काम करेंगे, ठीक है। आप बताइए कि आप कांग्रेस जो है, कांग्रेस पार्टी इस बार जो चुनाव में आ चुकी है, आप साहिबाबाद विधानसभा जनता के लिए आप क्या कुछ कहना चाहेंगे?
हम जनता के बीच जाके यही कहेंगे कि क्या पंद्रह पंद्रह लाख रुपए आए खाते में, एक हजार रुपए का सिलेंडर जो आज जनता को के घरों रोटी पे भारी हो रहा है।
आप जुमलों से जनता तो बहकेगी।
आज जो है, आज जो प्लेट में से सब्जी छिन गई, प्लेट में से सब्जी छिन गई। आज क्या कहते हैं, सिलेंडर नहीं भरा जा रहा, और बहुत मुद्दे हैं जिन्हें हम कहेंगे जाके।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि महंगाई और भ्रष्टाचार जो इससे, इससे जनता त्रस्त है और इसको लेकर हम काम करेंगे। ठीक है, 27 तारीख को 11 बजे दो हेलीकॉप्टर उतरने वाले हैं, इसके अलावा आपके पास कुछ है जनता से कहने के लिए?
इसके अलावा हमारे पास जनता के लिए फ्री बिजली आपको मिलेगी, भागीदारी संकल्प मोर्चा की सरकार बनती है, आपके स्वास्थ्य में फ्री सरकार खर्चा उठाएगी और अनिवार्य शिक्षा एवं फ्री शिक्षा बच्चों के लिए, गरीब बच्चों के लिए जूता, चप्पल, मोजा, बैग, कॉपी, भागीदारी संकल्प मोर्चा देगी फ्री।
हाँ, ये से, अरे आप सेल की बात कर रहे हैं, ये फ्री वो फ्री वो फ्री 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 क्या?
भागीदारी संकल्प मोर्चा की आप सरकार बनवाइए, जनता से हम यही कहना चाहेंगे, आपको तीन सौ यूनिट तक बिजली बिल घरेलू फ्री मिलेगा
ओम प्रकाश राजभर साहब भरेंगे उनका बिल।
जी। स्वास्थ्य के लिए जो होगा आपको फ्री दिया जाएगा, गरीब जनता के स्वास्थ्य फ्री दी जाएगी, फ्री शिक्षा दी जाएगी, पुलिस विभाग के लिए आठ घंटे की ड्यूटी की जाएगी, सप्ताह में एक दिन का अवकाश मिलेगा।
मुंगेरी लाल के हसीन सपने। ठीक है, चलिए, आप कौन कौन बात करना चाहता था? ठीक है, हाँ बताइए।
पहले तो सारे नेता को हमारा प्रणाम। आज जो
अभी तो नेता आपके सामने प्रणाम कर रहे होंगे, चुनाव सर पर है। हाँ,
कोई बात नहीं, हम उसी उन्हीं को कर रहा जनता है, हम लोग कर सकते हैं। तो आज मोदी जोगी है इसलिए देश बचाए। आज इतना इंजेक्शन लग रहा, किसकी बदौलत लग रहा? कोई कहते हैं जब हम सरकार बनेंगे तो हम फ्री लगाएंगे, ये कोई पैसा दे के लगा रहा कोई है? इंजेक्शन फ्री लग रहा है, सब कुछ फ्री हो रहा। पहले की गाजियाबाद आज की गाजियाबाद में कितना अंतर है?
क्या आप वैक्सीन की बात कर रहे हैं?
खाली वैक्सीन नहीं, आज कौन सा जगह में डेवलप नहीं हुआ ये बताए, कौन सा डेवलप?
सब हो गया, सारा डेवलप हो गया।
देखो एक नहीं कर सकते।
कौन सी जो जगह है, साहिबाबाद विधानसभा बन गई, सिंगापुर बन गई।
देखिए सिंगापुर कोई नहीं बना सकते। हर चीज को हम एक कपड़ा पहना, हम ढाई हजार की पहनना, गरीब आदमी पहन सकते हैं? ऐसे नहीं होते। हर देश की एक एक वो होते।
नहीं देखिए, जनता को जागरूक होना बेहद जरूरी है। जनता इस तरीके की बातें नहीं कर सकती कि विकास जो है, पार्टी का फैन मत बनिए, पार्टी के फॉलोअर बनिए, उनके समर्थक बनिए। अगर आप किसी के पार्टी के फैन हो जाते हैं, किसी नेता के अगर आप फैन बन जाते हैं, तो समस्या ये आती है, समस्या ये आ जाती है कि आपको उनकी हर काम में खुशी ही मिलती है, कोई काम आपको उनका गलत नहीं लगता। जैसे आपने कहा कि विकास इतना ज्यादा हो गया, स्वर्णिम काल आ गया, सड़कें जो है वो फिसलती हुई ना होकर बल्कि रबड़ की सड़कें हो गई। ठीक है, आप क्या कहना चाह रहे थे? काफी देर से आप बीजेपी के जो हमारे नेताजी हैं, काफी देर से आपकी तरफ इशारा कर रहे हैं और बार बार कह रहे हैं कि ये किसान है, ये किसान है, ये किसान है।
बीजेपी ने किसानों के लिए बहुत कुछ किया है। कुछ अराजक तत्व हैं जो बॉर्डर को घेरे हुए हैं और बीजेपी ही अब की बार आएगी। हाँ जी,
अभी कहाँ से किसान है?
आप असली किसान हैं और नकली किसान कौन है?
असली किसान हो जी। नकली किसान वो हैं अब जिन्हें काम नहीं है, वो किसानों की आड़ में लेके दंगा फसाद कराते हैं।
आखिरी बार हल कब चलाया था आपने?
आखिरी बार हल मैंने अभी चार साल हुए हैं।
चार साल पहले हल चलाया था। ठीक है, तो ठीक है, चार साल, ठीक है, ठीक है, चार साल, ठीक है, ठीक है, नहीं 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 नहीं, अरे बस बस, नेताजी नेताजी, उन्होंने बता दिया कि चार साल पहले उन्होंने हल चलाया था आखिरी दफा, वो असली किसान है। ठीक है, ठीक है,
उन्होंने बता दिया किसान है वो।
हाँ ठीक है, किसान है, ठीक है, अच्छी बात है। असली किसान, ठीक है, किसान सब हैं, किसान कुछ भी कर, देखिए किसान सबको, किसान कोई भी हो सकता है। हमारी जो भारतीय जो संस्कृति है उसमें ये भारतीय जो है कृषि क्षेत्र में कृषि दर्शन देता है।
गलत बात है। आप किसान के बेटे हम बेटी हम भी हैं, लेकिन ये जो किसानों को उग्रवादी बताया जाए, किसानों को ये वो आतंकवादी आतंकवादी बताया जाए, उन्हें ये ये बहुत गलत है।
किसान है ये उग्रवादी वाले हैं आप।
किसानों का अपमान, वो किसान है जो बैठे वो किसान है। अगर किसान नहीं है, अगर किसान नहीं है तो उन्हें, अगर तुम में हिम्मत है और दूध पिया है तो उन्हें यहाँ से उठा के दिखा दीजिए।
अब मिल तो गया, ठीक है, अब महिलाओं पर दाव चल गया, ठीक है। हाँ
मैं आदरणीय बड़े भैया भाजपा प्रवक्ता जी से पूछना चाहूंगा, जरा ये प्रमाण पत्र भी बता दें, ये खालिस्तानी वाले हैं या देशभक्त वाले किसान हैं?
ये प्रमाण पत्र आप दे दीजिए।
हम बता ब, बता भारतीय जनता पार्टी जब भी प्रमाण पत्र बांटती थी, जब आप कैबिनेट में मलाई खा रहे थे हमारे साथ।
मतलब आपके यहाँ मलाई बटती है?
अरे भाई ये मलाई क्या है?
मलाई बटती है आपके यहाँ?
मलाई क्या है?
मतलब ये नेता जो है, जनता यहाँ पर त्रस्त है, जनता महंगाई से त्रस्त है, आप नेता बैठ के मलाई खाते हैं और मलाई खिलवाते हैं।
मलाई का मतलब क्या है?
नहीं नहीं, जनता यहाँ त्रस्त है, जनता महंगाई से, जनता नहीं नहीं एक सेकंड, जनता यहाँ महंगाई से परेशान है, आप मलाई खा रहे हैं, मलाई खिला रहे हैं।
मेरी बातों का गलत अर्थ मत निकालिए।
आपने खुद कहा कि मलाई खिलाते थे, आप मलाई खिलवा रहे हैं, मलाई खा रहे हैं।
अभी आप आइए, मैं आपको भी खिलाता हूँ, एक गिलास दूध दूंगा, पांच मिनट में उसमें मलाई आ जाएगी।
मैं आपको बताता हूँ, अब आपको बताता हूँ, आप में आप में आप में आप सत्ता में आप सत्ता में बैठे हैं, आपके पास यही फर्क है कि आप मलाई खा रहे हैं, वह जनता, आप मलाई खा रहे हैं, वह जनता गर्म पानी में बिस्कुट बिस्कुट डुबोकर खा रही है।
तो मलाई तो आप भी खा लोगे उसमें जी। जी नहीं, हम मलाई देश की भी जनता मलाई खा रही है।
जनता वहां पर गर्म पानी में बिस्कुट डुबोकर खा रही है, वो नेताजी वहां पर मलाई खा रहे हैं।
हाँ, और बैठ के कुर्सी पे मलाई मार रहे हैं।
आपको चालीस प्रतिशत चला गया महिलाओं के पास, आप कहाँ?
हाँ, यहाँ तो दूध भी ना मिले तो इन्होंने रखा है ना,
चालीस फीसदी चला गया महिलाओं के पास, आप कहाँ? चालीस फीसदी महिलाओं के पास चला गया, आप कहाँ?
महिला सबसे बेस्ट उनके पास जाए, हम उनके समर्थक हैं।
ठीक है, चलिए ठीक है, देर से भली लेकिन आपने बात रख दी, खुलकर बात रख दी। ठीक है, और भी कोई कुछ हो जो कहना चाहता हो, जिसकी बात कुछ रह गई हो? ठीक है, नहीं आप कहो गया, काफी देर से आप टुकुर टुकुर मुस्कुरा रहे हैं।
मैं ये सुनो मेरे बाप
नहीं नहीं आप बोलिए बोलिए,
मैं बताऊं आपसे, देखो जो विकास हुआ इस सरकार में, जो विकास हुआ ये तो सबने पता है। और
कहाँ है विकास, किसके घर हुआ है? विकास शर्मा की बात कर रहे हैं, विकास दुबे, विकास पाठक की बात कर रहे हैं। चलिए ठीक है, हाँ चलिए ठीक है, हो गया, ठीक है आपसे। हाँ
पचास पचास राशन लेके जाता है घर, पचास पचास किलो राशन जाता है घर में।
कितना कैसे जाते हैं? गाड़ी में तो तेल ही डलवाने का पैसा नहीं बचा जेब में, कैसे लेके जाएंगे राशन? हाँ
उस राशन को किसान पैदा करता है और किसान के बेटे अगर खा रहे तो दुख किस बात का? ये सरकार अगर कहते फ्री में बांटते, फ्री में नहीं बांटती, सब्सिडी लेती है, हमसे टैक्स लेती है, हमारे टैक्सों से ये चीजें होती हैं। कोई भी अगर सरकार ये कहती है कि ये राशन फ्री खा रहे हैं, वो गलत है।
सुभाषपा सुभाषपा वालों को एक बार जरा बताइए, सुभाषपा सुभाषपा वालों को जरा बताइए, सुभाषपा वाले कह रहे थे कि 300 यूनिट मुफ्त बिजली मिलेगी, शिक्षा मुफ्त मिलेगी, स्वास्थ्य,
ये जनता टैक्स देती है और टैक्स के हिसाब से हम लोग लेते हैं।
ठीक है ठीक है, हाँ ठीक है ठीक है, हाँ।
राशन पचास किलो राशन आपके घर में जा रहा है क्या?
अब तुम जनता को भी
मुझे ये बताइए, जनता की बात नहीं है, ये जनता नहीं है, ये जनता नहीं है, ये बीजेपी के कार्यकर्ता, बीजेपी के समर्थन है।
मतलब उन, मतलब आपकी पार्टी मतलब ये कह रही है कि कांग्रेस जब सत्ता में आएगी तो इनका कोई मतलब नहीं है, इनका कोई मतलब नहीं है, इनके लिए आप कुछ नहीं करेंगी।
ये राशन पैसे क्या कांग्रेस में नहीं मिलता था राशन? हर पार्टी में मिला है, है?
हर पार्टी में राशन, हर पार्टी में मिला है राशन, हर पार्टी में मिला है, ऐसा कहना है। हाँ।
अब किसान की बात सुन लो, जो सीमित किसान है, पहले जो सरकार आई वो कांग्रेस की आई, बसपा की आई या समाजवादी की आई, मैं ये नहीं कहता। पहली सरकार में किसान का जितना भी कर्जा माफ करा वो सीमित किसानों को नहीं मिला। जो बड़े, अजीब आप सुनो बाबूजी, जो जो बड़े किसान है, जो जो मगर जो कामदार है, मगरमच्छ है,
अरे भैया ज्यादा जोश आ गया क्या कांग्रेसियों में? <laughs> रुकिए। हाँ,
उन्हें मिला। इस सरकार में, मैं ये नहीं कहता, जो इस सरकार में जो योजना मोदी और योगी ने लगाई वो सीमित किसान पर गई। जो सीमित किसान है, जो छोटा किसान है, और छोटा किसान कभी आंदोलन में नहीं जाता।
आप कौन से किसान है? छोटे हैं, मझले हैं, आप कौन से हैं?
मैं तो छोटा हूँ, हाँ मैं तो छोटा हूँ, मैं तो।
आपको मिल गया फायदा तो मतलब वोट चला गया, ठीक है, आपका एक वोटर यहाँ बैठा है, ठीक है, हो गई बात। चलिए तो हाँ,
अरे इनका दिल बदल जाएगा, 2022 आ जान दो, ये सब हमारे साथ आएंगे।
फिर मैडम जी का क्या होगा?
अरे मैडम जी अपना देखेंगी भाई, वो ये भी हमारी बहन है, इनका भी स्वागत है,
ये तो समय बताएगा, ये तो समय बताएगा।
हाँ
हम इन्हें भी निमंत्रण देते हैं, आओ हमारे साथ, कहाँ टहल रहे हो भाई, आइए आइए, आपका स्वागत है।
ठीक है, निमंत्रण देंगे तो जाएंगे।
भाई है, भाई के नाते तो आ जाएंगे, लेकिन पार्टी तो पार्टी होती है।
देश भाई, देश के विकास में योगदान।
हम कांग्रेस पार्टी,
आपका, आप अभी कुछ नहीं बताएंगे, आप सत्ताईस सत्ताईस
आप आ जाइए ना, आपका स्वागत है।
सत्ताईस अक्टूबर
कहा?
सत्ताईस अक्टूबर को, सत्ताईस अक्टूबर को ग्यारह बजे uttar pradesh की धरती पर दो हेलीकॉप्टर उतरने वाले हैं। बैकग्राउंड में गाना कौन सा बजवाएंगे?
जनता के हित की बात होगी, बस दो हेलीकॉप्टर उतर रहे हैं, आपको ये जानकारी बहुत।
<laughs> चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, हो गई, चलिए बातचीत हो गई। तो आप सभी जनता का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सबके लिए एक बार तालियां हो जाए। कार्यक्रम में एक बार आने के लिए सबका स्वागत था। आप सभी के लिए एक बार जोरदार तालियां। साथ ही आप तीनों नेताओं के लिए बहुत बहुत आप लोग आए, हमने अपना समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। माहौल गर्म है कार्यक्रम में आज हम साहिबाबाद विधानसभा में मौजूद थे। यहाँ हमारे साथ नेता थे, जनता थे, हमने तमाम बातचीत करी और ये जानने की कोशिश करी कि आखिर इनके पास मुद्दे क्या कुछ है, किस तरीके से विकास कार्य हुए, क्या समस्याएं थी, क्या उनका समाधान हो सकता है, जो होना था वो हुआ या नहीं हुआ, या आने वाले चुनाव के बाद उस समाधान की कोई उम्मीद भी नजर आती है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी आप देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। तैयारियां पूरी हो चुकी हैं, रणभेरी की शुरुआत हो चुकी है, चुनावी शंखनाद भी बजाया जा चुका है। ऐसे में तमाम पार्टियों की क्या कुछ रणनीति आगे रहने वाली है उस पर बातचीत करने के लिए हम तमाम विधानसभा घूम रहे हैं। आज साहिबाबाद विधानसभा के नंदग्राम क्षेत्र में मौजूद हैं। बताइए विधानसभा में क्या कुछ काम किया? अटकिए मत, अटकेंगे तो फिर लटक कर रह जाएंगे।
हमारे हैं हम।
को तो खुद ही मैदान में उतार रहे हैं, अब चालीस फीसदी टिकट दे रहे हैं, जो दूसरी तरफ से हत्या हुई उसको जायज ठहरा रही है। तो आप Uttarakhand में भी चुनाव है, वहां क्यों नहीं ये बात करते आप?
सत्ता की चाबी ओम प्रकाश राजभर जी के पास है, भागीदारी संकल्प मोर्चा के पास।
तो चाबियां आपके पास है, ये ताले हैं क्या सारे के सारे?
आपको चूस के खा जाएंगी ये पार्टियां।
सत्तर सालों से देश को केवल गुमराह किया जा रहा है।
आपने तो खूब कोशिशें की कि उसको बचाया जा सके, पांच दिन में सबूत मिट जाते हैं। नहीं, इन्होंने कहा कि वो देश बेच रहे थे, जब वो देश बेच रहे थे आप सेल्समैन थे। निंदा का क्या करे, गद्दा बना के सो जाए क्या जनता? आप ये बताइए निंदा का क्या करेगी? आप पे जनता विश्वास करे तो कैसे करे भाई? तो आप जैसे लोग, क्योंकि वो ब्राह्मण है, विकास दुबे को जायज ठहरा रहे हैं आप।